नमस्कार। जनसुलभ पुस्तकालय की ओर से ठौर ठौर में मैं स्तंभ के अंतर्गत आपके सामने अपनी जीवन यात्रा के भीतर से होकर गुजरूँगा। मेरा नाम विनोद शाही है और जब मैं अर्पण कुमार जी के दिए हुए इस शीर्षक की बाबत सोचता हूँ तो पहली बात तो यही मेरे जहन में आती है कि जो आदमी ठौर ठौर का है, वह दरअसल किसी ठौर का नहीं होता। ठौर की तलाश हमारे सबके जीवन की सबसे बड़ी मरीचिकाओं में से एक है। लेकिन मैं ये भी जानता हूँ कि जो आदमी असुरक्षित होने को राजी होता है, ठौर उसी को मिलता है, भले ही ऐसे खुशकिस्मत लोगों में हम खुद को शुमार पाते हों या न पाते हों। खैर, आज मैं अपने जीवन के उस कालखंड की ओर आप लोगों को ले जाना चाहूँगा, जिसका संबंध मेरे पटियाला में रहने के समय से है। ये समय बहुत पीछे का है। वह दौर जिस दौर में मैं अभी गुमनामी के अंधेरे में था और लेखक बनने की तैयारी कर रहा था और कई तरह के संघर्ष मेरे आसपास थे जिनके बीच से होकर गुजरते हुए मुझे उस दिशा की तरफ़ बढ़ना था जिसे मैंने खुद चुना था। पटियाला का जो वह समय है, अगर उसके कालक्रम को मैं रेखांकित करना चाहूँ तो वह उन्नीस सौ उनहत्तर के आसपास का समय है। वहाँ से लेकर 1978 तक का एक लंबा समय है, लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि मैं इस पूरे कालखंड के दौरान पटियाला ही रहा। हालाँकि मेरा मुख्य ठिकाना निश्चित रूप से वह मेरा घर था, जहाँ अक्सर जाना होता था, बाहर होने के बावजूद वहीं पे ही आखिरी ठिकाने की तरह मैं जाकर के रहा करता था। तो वह सारा समय पटियाला को समर्पित समय है। लेकिन इससे पहले कि मैं उस दौर के अपने जीवन में लौटूं, मैं आपसे एक छोटी सी कथा साझा करना चाहता हूँ।
इसका संबंध मेरे जीवन से है या नहीं है, मैं नहीं जानता। लेकिन ये कहानी मुझे प्रिय बहुत है। और कई दफ़ा ये लगता है कि ये कहानी शायद मेरे अपने जीवन की, जो मेरी अपनी संघर्ष यात्रा कहिए, दौड़ धूप कहिए या आवाजाही कहिए, उसके दरमियान कई बार कई रूपों में और कई अर्थों में मेरे सामने उद्घाटित होती रही है। और इसने कई शक्ल कई शक्ल शक्लों के अंदर ये कहानी लगातार खुद को बदलती भी रही है। ये भी इस कहानी की खासियत है। खैर, इस समय ये कहानी मेरे साथ जिस रूप में चल रही है, पहले बहुत थोड़े शब्दों में ये कहानी आपसे कहता हूँ। इस कहानी का नायक एक कलाकार है, एक मूर्तिकार। लेकिन वह सामान्य मूर्तिकार नहीं है। वह ऐसा मूर्तिकार है जो सोचता है कि मैं इस दुनिया की सबसे नायाब मूर्ति को गढ़ना चाहता हूँ, लेकिन वो क्या होगा? उसने कहीं सुन रखा था कि ये जो मनुष्य है, ये ईश्वर की प्रतिमूर्ति है। Man is created in the image of God. इस तरह की बातें अक्सर कानों में पड़ती रहीं तो उसने सोचा कि क्यों ना मैं मनुष्य की ही एक आकृति गढ़ूं, और मनुष्य की भी क्यों, खुद अपनी, क्योंकि वह अपने आप को भी तो एक मनुष्य के रूप में ही देख रहा था और वह अपने सबसे करीब भी था। तो उसने तय किया कि मुझे अपनी मूर्ति का निर्माण करना है। वह किसी एकांत जगह चला गया, तमाम लोगों से परे। जाने की वजह भी थी क्योंकि सब लोगों के बीच रहते हुए आपाधापी के बीच उतना न समय हो सकता था, न अपने आप को पूरी तरह समर्पित करने की बात थी, तो उसने लगभग एकांतवास तय किया। लेकिन जब ये तय हुआ कि वो एकांतवास में जाएगा और अपने आप को समर्पित कर देगा उस मूर्ति को बनाने में जो उस सच को किसी अर्थ में प्रकट कर सकेगी जिस सच की मूर्ति कहा जाता है कि मनुष्य होता है, उसे आप ईश्वर कहें या उसे कोई और नाम दें या आपकी मर्जी पर है, लेकिन वह सत्य की मूर्ति तो गढ़ना ही चाहता था। तो हुआ क्या कि वह एकांत में गया, जैसे ही उसने संकल्प बांधा तो उसने स्वयं से पूछा कि मैंने ये जो रास्ता पकड़ा है, क्या ये रास्ता सही है, ये कहीं पहुंचाएगा भी या नहीं?
अगर ये कहानी किसी पुराने वक्त में होती तो संभव है कोई आकाशवाणी हो गई होती और उस आकाशवाणी में कोई उत्तर आया होता, लेकिन यहाँ तो आधुनिक काल का एक मनुष्य है तो कोई जवाब तो नहीं आया, लेकिन उसके अपने मन के भीतर से कुछ ध्वनियाँ आई और उसने सुना और उसको सच मान लिया। इसके अलावा तो कोई और तरीका ही नहीं है। हम अपने ही मन को खोजते हैं और उस सच के लिए जो आश्वस्ति है वह भी अपने भीतर से ही कहीं पाते हैं। तो भीतर से आवाज़ आई कि ठीक है, तुम ये रास्ता ले लो, लेकिन अभी सच को पाने के लिए बहुत दूर तक जाना होगा। तो उसने खुद से पूछा या उस भीतर बैठी हुई उस शक्ति से पूछा कि क्या मुझे सच मिलेगा या नहीं मिलेगा? फिर वही जवाब आया कि सच के लिए तुम्हें कई तरह के लोगों से बहुत कुछ सीखना पड़ेगा। पुरानी भाषा में जिनको गुरु कहते हैं तो वो कई तरह के गुरु हो सकते हैं, कई तरह के लोग हो सकते हैं, उनसे बहुत कुछ तुम्हें दिखाई देगा, कुछ मिलेगा, उनसे यदि तुम कोई अर्थ ग्रहण कर सके तो शायद सच की तरफ तुम्हारी यात्रा हो जाए। इतना पर्याप्त था। वह अपनी मूर्ति बनाने में जुट गया। उसने अपनी छवि का, जैसी वो छवि सोचता था कि ये सच की छवि हो सकती है जो उसकी अपनी आकृति से मेल खाती है, लेकिन छवि सच की है, तो ऐसी छवि, यानी शक्ल अपनी हो लेकिन छवि सत्य की हो। अब ये ये दो दो चीजें थी, दोनों को वो अलहदा अलहदा करके देख रहा था और और चाहता था कि उस आकृति के भीतर उसकी अपनी शक्ल हो लेकिन छवि सत्य की हो। खोजता रहा, बनाता रहा, गढ़ता रहा। एक दिन वो मूर्ति पूरी हुई या पूरी होने के करीब आई और आ, आ, तब भीतर से एक और आवाज आई कि अब वह समय आ गया जब कोई व्यक्ति तुम्हें इसका राज बताएगा, इससे आगे जाने का रास्ता बताएगा। तो एक आदमी वहां पर आया उस निर्जन स्थान में, उसने देखी वो मूर्ति, उसने देखा कि एक मूर्तिकार है जुटा हुआ है अपने काम में, तो चलिए देखा जाए। वो करीब गया, कोशिश की कि उसको देखा जाए, लेकिन जैसे ही वो मूर्ति के करीब जाने लगा और उसकी शक्ल देखने लगा, आकाश से बिजली चमकी, बिजली मूर्ति पर गिरी और मूर्ति खंड खंड होकर के नीचे जा गिरी। अब उसे समझ नहीं आया। तब उसने उस मनुष्य से पूछा जो करीब था कि भाई तुम्हें ये सारा जो दृश्य तुमने देखा है, तुम्हें इसमें से क्या दिखाई दिया? क्या तुम्हें कोई सच की छवि दिखाई दी थी इस मूर्ति के गिरने से पहले? तो वो आदमी हंसने लगा। उसने कहा कि मूर्ति की जिस छवि के भीतर तुम सच ढूंढते हो, वे सारी मूर्तियां खंड खंड होकर के बिखर जाती हैं, एक दिन उनको टूटना होता है। तो अगर तुम्हें सच को खोजना ही है तो छवियों के टूटने बिखरने के भीतर सच को खोजना पड़ेगा, और तो कोई रास्ता नहीं है। कोई छवि टिकती नहीं है। छवियों का टूटना बिखरना ही हमारे जीवन का एकमात्र सच होता है। और ये कह करके वो चला गया। मूर्तिकार हैरान हुआ। उसने कहा कि अब क्या किया जाए, खंड खंड मूर्ति है, छवि बिखर चुकी है, अब कोई रास्ता नहीं है। तो उसने अपने भीतर फिर खोजने की कोशिश की कि शायद कोई उत्तर मिले। तब उसे लगा कि मूर्ति का अगर खंड खंड होकर बिखरना, छवि का बिखर जाना, टुकड़े टुकड़े हो जाना सच है, तो इसका अर्थ है सच कहीं शून्य में होगा। तो उसने दूसरी दिशा पकड़ ली। उसने कहा कि फिर शून्य में जाते हैं। अब वो शून्य में उतरने लगा, लेकिन जैसे ही वो शून्य में उतरने के करीब हुआ, उसने देखा कि वह कहीं और बैठा है और उसकी देह अलग बैठी है, वो छैनी हथौड़ा अलग पड़े हैं। उनको जैसे ही उसने एक साक्षी भाव से थोड़ी दूरी से देखा तो अचानक उसने पाया कि उसकी देह में पुनः एक हरकत आ गई, लेकिन वो हरकत उसकी अपनी देह में नहीं थी। उसने देखा उस उन हाथों ने छैनी हथौड़े को फिर से उठाया है, लेकिन शायद वो उसने खुद नहीं उठाए थे। अब वो हाथ उसके नहीं थे, छैनी हथौड़े से काम करने वाला वो आदमी खुद नहीं था, लेकिन फिर से एक काम शुरू हो गया था। तब उसे लगा कि शायद वो सच को खोजने के करीब है, लेकिन वो क्या करेगा, ये हाथ क्या करेंगे, छैनी हथौड़ा क्या करेगा, अभी भी उसे समझ में नहीं आ रहा था। वो देखता रहा, देखता रहा देर तक। और ये कहानी का ये जो अंतिम खंड है, जो तीसरा पड़ाव है, इस तीसरे पड़ाव को मैं नहीं जानता, इसे आप यूटोपिया कह सकते हैं, ये भविष्य की कथा कह सकते हैं, लेकिन उस भविष्य की कथा के रूप में उसने एक स्वप्न देखा या अपनी उस देह को और उस छैनी हथौड़े को देखा और ये देखा कि वो देह फिर से सक्रिय हो उठी है और तमाम चीज़ों को दुरुस्त करने में लगी है। अब वो कोई छवि नहीं बना रही है, वो वहाँ मौजूद पेड़ पौधों को सही करने के काम में लगी हुई है, वहाँ पड़े पत्थरों को उनकी जगहों के ऊपर टिका रही है या उन्हें ठीक ठाक करते हुए यथास्थान रख करके देखने की या उसे एक दृश्य का हिस्सा बनाने की कोशिश कर रही है। छैनी हथौड़ा वो इस तरह का है कि हवाओं को भी तराश रहा है और आकाश के भीतर भी वो जैसे कुछ बनाने की या रचने की तैयारी में है, तो उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था, लेकिन ये दृश्य उसको आनंदित करने वाला ज़रूर लगा। उसे लगा कि ये जो काम है ये छवियों के निर्माण का काम नहीं होता है, ये तो कुल दुनिया के भीतर ही उससे एकाकार होकर के किन्हीं कामों को करते हुए देखने की स्थिति होती है, जहां हम उन कामों का हिस्सा भी होते हैं, उससे अलहदा भी होते हैं। ये कहानी मेरे अपने लिए बहुत मीठी कहानी है, बहुत अर्थपूर्ण कहानी है, लेकिन मुझे बार बार ये लगता है कि हालांकि मैं जानता हूं कि इसके अंदर सच का कोई अंश शायद हो सकता है, लेकिन क्या वो मेरे जीवन का सच है?
अब ये कहानी क्यों मैं आपसे कह रहा हूँ? और जब ये सवाल भी मैं उठाता हूँ कि जब हम अपने जीवन की कथा में लौटते हैं और सच को खोजते हैं तो सबसे पहली चीज़ जो हमारे सामने आती है वो यही है कि हम ये देखते हैं कि अब तक के दौर में हमने अपनी कितनी छवियाँ बनाई और उन छवियों को बनाने में कितनी तरह की नासमझियाँ की और क्या-क्या हुआ जिनकी वजह से वो छवियाँ एक एक करके ध्वस्त होती रही। उनकी वजह से निराशा भी हुई, उनकी वजह से परेशानियाँ भी हुई और मैंने अपनी बहुत सी छवियों को निर्मित होते हुए देखा और ध्वस्त होते हुए भी देखा। उनसे मुझे लगा कि शायद आ, मेरे आ, रास्ते के अंदर बहुत सारी रुकावटें हैं या मुझे छवियों का निर्माण ठीक से करना नहीं आता, लेकिन वह जो मैं पटियाला का जीवन काल का अपना पहला हिस्सा आपसे साझा करना चाहता हूँ, उस हिस्से की खूबसूरती ये है कि वो पूरा हिस्सा मेरा किन्हीं छवियों को गढ़ने का हिस्सा था और उन छवियों के टूटने का हिस्सा भी था। वहाँ बहुत कुछ बना और बहुत कुछ टूट कर बिखर भी गया और वो पीछे छूट गया। और उससे अगली जो यात्रा शुरू हुई वो उससे एकदम भिन्न यात्रा थी। कहाँ से शुरू करूँ ये थोड़ा कठिन है, लेकिन मैं अंत से शुरू करता हूँ जब पटियाला को लगभग छोड़ने के दिन आ गए थे। छिहत्तर से सतहत्तर के आसपास की बात मैं करता हूँ। एक लेखक के रूप में मेरी छवि थोड़ी बहुत बन चुकी थी। धर्मयुग में दो तीन कहानियाँ आ चुकी थीं, एक एक कहानी सारिका में आ चुकी थी, कमलेश्वर समांतर कहानी आंदोलन निकालने की तैयारी में थे। एक कहानी मेरी और स्वीकृत पड़ी थी सारिका में जो इन दिनों छप नहीं पा रही थी और मैं कारण नहीं समझ पा रहा था कि लगभग साल दो साल उसकी स्वीकृति को हो गए, लेकिन वो उसके प्रकाशन के दिन करीब नहीं आ रहे, तो मामला क्या है ये समझ में नहीं आती थी चीज़। और इस बीच बहुत कुछ हुआ था कि धर्मयोग के साथ मेरे रिश्ते बहुत प्रगाढ़ हुए थे। एक दो किताबें आ चुकी थीं। एक किताब शिविर जिसका मैंने संपादन किया था, उसकी जब मैंने भूमिका लिखी तो भारती जी ने उस भूमिका को पढ़कर एक पत्र लिखा था जो मेरे पास आज भी है। उन्होंने ये लिखा था कि इसकी भूमिका एक आलोचक के रूप में तुम्हें एक आचार्य आलोचक के रूप में हमारे सामने लाती है। तुम्हारे अंदर एक आचार्य आलोचक होने की संभावना है, लेकिन तुम तो कविता लिखते हो और कहानी लिखते हो, तो इसके बारे में सोच कर देखना। वो पत्र कहीं मेरा पड़ा होगा। मुझे नहीं मालूम कि धर्मवीर भारती को कैसे अंदाज़ा हुआ कि मेरे भीतर कोई आलोचक छिपा बैठा होगा जो उस समय तक बाहर नहीं आया था, और वो केवल एक कविता संकलन जिसमें सात कवि लिए गए थे उसकी केवल एक भूमिका को पढ़ कर के उन्होंने ये सब कहा था। और वो किताब, वो जो संकलन मैंने तैयार किया था सात कवियों का, आ, किया तो तार सप्तक की तर्ज पे था, लेकिन नाम उसका शिविर था। और लेकिन वो योजना उन्हें इतनी पसंद आई थी कि सातों कवियों के चित्र धर्मयुग में एक आलेख के साथ गए थे और उस आलेख को लिखने वाले व्यक्ति थे नंद किशोर नवल, जो उस दौर के बड़े आलोचकों की श्रेणी में आ चुके थे। तो वो एक एक बड़े बड़े धरातल के ऊपर अचानक वो मेरी पहली ही संपादित किताब जैसे चली गई थी और उसकी कुछ गूंज अनगूंज भी इधर उधर सुनानी, सुनाई देने लग पड़ी थी। और इतना ही नहीं उसी दौरान लगभग उससे कुछ समय पहले ही भारती जी जब पंजाब यात्रा पर आए तो जब वो पटियाला आए तो मुझसे मिलने के लिए भी चले आए। वो कहानी भी मैं जैसे जैसे प्रसंग आएगा तो मैं आपसे साझा करूँगा। लेकिन मैं जहाँ से शुरू करना चाहता हूँ वो ये है कि ये तमाम कोशिशों के माध्यम से मैं एक कवि के रूप में या एक कहानीकार के रूप में थोड़ी बहुत ख्याति तो ख्याति वाली स्थिति में तो चला ही गया था। थोड़ा बहुत ऐसा लगता था कि नाम हो गया क्योंकि बड़े बड़े लेखक कई जो आसपास के थे वो मिलने के लिए चले आते थे या उनसे खतो किताबत शुरू हो गई थी या इस तरह की संवाद आरंभ हो गए थे या मुझे बहुत सी जगहों के ऊपर बुलाया जाना आरंभ हो गया था। तो वो एक सिलसिला से शुरू हुआ था तो उसकी एक खुमारी भी थी, एक नशा भी था और लगता था कि शायद जिस जो रास्ता मैंने पकड़ा है वो रास्ता मुझे कहीं तो पहुँचा ही रहा है। लेकिन तभी एक घटना घटी। घटना ये घटी कि उन्हीं दिनों के अंदर मेरे एक मित्र थे रमेश बत्रा, जो बाद में सारिका के उपसंपादक भी हो गए थे। वो एक पत्रिका भी निकालते थे चंडीगढ़ से और उस पत्रिका के अंदर उन्होंने खास मुझसे हर हर अंक के अंदर एक विशिष्ट कहानी छापते थे, तो मुझसे उन्होंने उस विशिष्ट कहानी के अंतर्गत एक कहानी लिखने के लिए कहा था और उसे प्रकाशित भी किया था। उसका नाम भी मैं अगर याद करूँ तो भूख से किसी की मौत नहीं होती, ऐसा कुछ नाम था उस कहानी का। तो उसे उन्होंने उस पत्रिका में प्रकाशित भी किया था और उनकी भी सारिका में उसी दौर के अंदर एक दो कहानियाँ आई थी। शर्म बेशर्म नाम की कहानी उन्हीं दिनों के अंदर छपी थी और वो मुंबई जाकर कमलेश्वर से मिल भी आए थे। तो एक दिन उनसे मुलाकात हुई उन्हीं दिनों के अंदर। उनको उपसंपादक के रूप में शायद सारिका से आमंत्रण भी आ गया था कि आप आइए और यहाँ पे ज्वाइन कर लीजिए। तो उन्हीं दिनों की बात है, तो उन्होंने मुझसे मिलते ही कहा कि तुम्हारे बारे में कमलेश्वर जी ने मुझसे बात की, जब पंजाब की बात चली तो तुम्हारी बात चली, लेकिन वो तुमसे नाराज़ चल रहे हैं। मैंने कहा क्या हुआ? कहते नाराज़गी की वजह तो तुम ही जानो, लेकिन उन्होंने मुझे कहा कि अगर विनोद शाही मिले कभी तुम्हें तो उससे कहना कि वो लिखना छोड़ दे, ये कहानी लिखना, कविता लिखना, ये ये रास्ता, ये दूसरी दुनिया की बातें हैं, उसे रजनीश आश्रम में जाकर के बैठ जाना चाहिए।
अब ये एक छवि के टूटने वाला ऐसा मामला था जो बड़ा विचित्र था और मेरी समझ से बाहर था। तब मुझे समझ में, लेकिन बात मुझे समझ में आ गई थी। और समझ में इस तरह से आई कि उसी दौर के अंदर, उससे कुछ समय पहले मैं जीवन से लगभग निराश, परेशान होकर के और वैराग्य जैसी स्थितियों में चला गया था और उन स्थितियों में जाकर के मैं वाकई रजनीश के आश्रम में कुछ समय लगाया आया था और एक तरह का वैरागी हो गया था और वो स्थितियाँ कैसी आई होंगी वो भी मैं आपको बताऊँगा उन स्थितियों में। और वहाँ जाकर के लेकिन मैंने कुछ समय वहाँ रहने के बाद जो अनुभव किया तो आश्रम भी मैं छोड़ आया था। और मैं ही नहीं छोड़ आया, उसको छोड़ने का एक कारण स्वयं ओशो थे। बाद में ओशो नाम पड़ा तब रज, आचार्य रजनीश ही कहलाते थे वो। तो आचार्य रजनीश ही उसकी वजह थे जिसकी वजह से मैंने वो आश्रम छोड़ा और स्वयं उन्होंने ही मुझे एक संकेत दिया था कि तुम्हें दुनिया में लौट जाना चाहिए। वो कहानी भी मैं जैसे जैसे मैं अपनी जीवन कथा के अंदर थोड़ी गहराई में जाऊँगा तो ये तमाम चीज़ें आपसे साझा करूँगा। लेकिन मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि ये चीज़ें भारती जी तक और कमलेश्वर जी तक भी पहुँच गई थी, क्योंकि मैं मुंबई एक बार गया था और भारती जी से बात भी हुई थी मेरी। रजनीश आश्रम के मेरे अनुभवों को भी उन्होंने मुझसे पूछा था कि वहाँ क्या क्या हुआ। और मैंने उन दिनों जब ये समांतर आंदोलन शुरू हुआ तो समांतर कहानी आंदोलन की एक आलोचना लिखी। मुझे कमलेश्वर जी की बहुत सारी बातें पसंद नहीं आ रही थी। मुझे लग रहा था कि वो उसमें जिस यथार्थ की वकालत कर रहे हैं वो बहुत उथला यथार्थ है। वास्तविक यथार्थ बहुत गहरा होता है। हम भारत के, भारत में जब दर्शनों की बात करते हैं तो केवल शब्द पकड़ लेते हैं। तो वहाँ भी यही मुझे लग रहा था कि सामाजिक यथार्थ जैसी चीज़ उस दौर के अंदर बहुत प्रचलन में थी। नामवर सिंह जैसे लोग और बाकी तमाम लोग इन शब्दों का बहुत यानी बार बार प्रयोग कर रहे थे और ये शब्द बहुत लोकप्रिय भी थे। साहित्य के लिए ये शब्द एक तरह की कसौटी भी थे, तो सामाजिक यथार्थ। लेकिन मुझे लगता था कि यथार्थ और यथार्थवाद के बहुत से स्तर होते हैं और बहुत से रूप होते हैं, उसके परे का भी यथार्थ है। लेकिन उस दौर में समझा ये जाता था कि जो आदमी सामाजिक यथार्थ से इतर किसी और यथार्थ की बात करता है, जैसे अति यथार्थवाद उन दिनों बहुत चल रहा था, तो उसको मैं भी कोई बहुत अच्छा पक्ष नहीं मानता हूँ यथार्थवाद का, लेकिन वो यथार्थवाद से बाहर झांकने में हमारी मदद तो करता है। लेकिन और बहुत से पक्ष थे। मुझे लगता था कि एक सांस्कृतिक यथार्थवाद भी होता है और इतना ही नहीं, एक आध्यात्मिक यथार्थ भी होता है। तो क्योंकि वो उस दौर की मेरी यात्राओं के भीतर से निकला था और ख़ास तरह की जो जिनको मैं आज नासमझी कहता हूँ और छवियों के निर्माण की प्रक्रिया कहता हूँ, मेरी उस सोच के भीतर से यथार्थ के विविध रूप निकल करके आ रहे थे जो एक दूसरे के अंदर गड़बड़ हो रहे थे, तो उन सब में से निकला था। और मैंने उस दौर के अंदर समांतर आंदोलन की एक आलोचना लिखी थी।
जिसे भारती जी ने ये कहकर छापने से इनकार किया धर्मयुग में कि वह हमारा सिस्टर कंसर्न है, वो हम एक साथ ही बैठते हैं, एक ही ऑफ़िस के अंदर हैं तो तुम्हारा आलेख अच्छा है पर इसको धर्मयुग में हम नहीं ले सकते हैं। तब वो किसी और आलोचना की पत्रिका के अंदर प्रकाशित हुआ था उस दौर के अंदर। तो खैर, वो कहानी थी, लेकिन मैं जो बात आपसे साझा करना चाह रहा हूँ वो ये है कि वो दौर ऐसा था जिस दौर में मैं एक खास तरह की छवि के निर्माण में, जिसको मैं लेखक की छवि कहता हूँ, एक कहानीकार की और एक कवि की छवि कहता हूँ, जिसके निर्माण के अंदर मैं जी जान से शायद जुटा ही हुआ था उस दौर में। काफ़ी हद तक मैंने बहुत श्रम भी किया था और काफ़ी प्रयासरत था कि थोड़ा नाम भी हो जाए। वो अचानक उसके ध्वस्त होने की स्थिति हो गई और मुझे ये लगा कि साहित्य की दुनिया में एक साहित्य की दुनिया है और एक आध्यात्मिक दुनिया है और इन दोनों के अंदर कोई गठजोड़ नहीं है। गठजोड़ ही नहीं, ये दोनों एक दूसरे के विरोध में खड़े हैं। और साहित्य की दुनिया भी मुझे तब दिखाई देना शुरू हो गया कि ये भी तो ध्रुवों में विभाजित है। तो वहाँ पर एक तरफ़ ऐसे लेखक थे जो दक्षिणपंथी लेखक माने जा रहे थे, एक तरफ़ वो लेखक जो वामपंथ के लोग माने जा रहे थे, और ये जो नई कहानी आंदोलन आया था वो बीच का था, लेकिन समांतर जब आंदोलन की बात आई सामने और कमलेश्वर जी लेकर के आए तो फिर से उसको सामाजिक यथार्थ की दिशा में थोड़ा और पुख्तगी से मोड़ने की बात तो उसमें अवश्य थी। नई कहानी ने जो थोड़ा एक लचीलापन दिखाया था, जिसकी वजह से भीष्म साहनी जो सामाजिक यथार्थ के लेखक हैं वो भी नई कहानी के आदमी हैं, और निर्मल वर्मा जो सामाजिक यथार्थ से थोड़ा बाहर भी झांकते हैं, इतिहास बोध में भी चले जाते हैं और आंतरिक यथार्थ की छवियों को भी उसके अंदर कहीं लेकर के आने की कोशिश करते हैं, तो वो भी नई कहानी का ही हिस्सा है। तो नई कहानी में एक लचीलापन है, एक खुलापन है, परंतु समांतर उसको फिर से समेट करके जैसे वाम की ओर दोबारा मोड़ने के प्रयासों के अंदर लगा हुआ था। तो उस उस दौर में मैं एकदम से छिटक गया। मैं मैं उस दौर में आलोचक तो था नहीं, हालाँकि एक दो आलोचना की एक दो चीज़ें लिखी जो मैंने अभी आपसे साझा की, तो वो नहीं था। दूसरी बात यह है कि मैं अध्यात्म में और सामाजिक यथार्थ में कोई दूरी महसूस नहीं कर रहा था। मुझे लग रहा था कि ये संघर्ष के दो रूप हैं और भारतीय समाज में जो भारत का सामान्य व्यक्ति भी होता है वो अगर समाज के भीतर उसके छल छद्म से लड़ रहा है तो साथ ही वो अपने छल छद्म से भी तो लड़ ही रहा है। इन दोनों के अंदर हम विभाजक रेखा खींचते कैसे हैं और इन दोनों को एक दूसरे के विरोध में खड़ा कैसे करते हैं?
जितनी दिक्कत मुझे अपने जीवन के दोहरेपन से होती थी, उतनी ही दिक्कत मुझे सामाजिक जीवन में मौजूद जो जिस तरह के पाखंड और दोहरापन और तमाम तरह की चीज़ें जो उस दौर में मेरे सामने एक एक करके आ रही थी, उनसे जो परेशानी होती थी, लगभग उतनी ही परेशानी मुझे पारिवारिक संबंधों में भी दिखाई देती थी और ख़ुद अपने आप को लेकर के सबसे ज़्यादा होती थी कि मैं अपने तौर पर अपने व्यवहारों में भी एकदम ऐसा नहीं है कि मेरे निजी और सार्वजनिक जीवन के अंदर कोई दूरी ना हो। निजी जीवन कई दफ़ा किसी दूसरी दिशा में जाता मालूम पड़ता था और एक सार्वजनिक छवि जब लोगों के बीच में जाएँ तो वो उस सार्वजनिक छवि के हिसाब से खुद को जीने और ढालने की कोशिश करना ये एक मजबूरी होती थी। तो ये सब मेरे लिए लगभग असह्य था, उस दौर में भी असह्य था। आज भी मैं अपने आप को उसी दोराहे पर पाता हूँ कि बहुत ज़्यादा मेरी मुक्ति नहीं हुई है। इस तरह के द्वंद्व जो मेरे मन में तब उठते थे वो और गहरे हुए हैं, लेकिन अब मुझे कुछ और दिशाएँ ज़रूर मिली हैं, उनको एक ऐसे रूप मिले हैं कि मैं अब उनका इस्तेमाल दोनों का कर पाने की स्थिति में हूँ, लेकिन तब मैं उन स्थितियों में कतई नहीं था। और पटियाला जो है उसने मुझे जो दिया वो एक बड़ी बात दी। बड़ी बात ये दी कि उसने मुझे स्वतंत्र होने का मौका दिया। विद्रोही आप कह सकते हैं कि मैं था बचपन से ही, आ, किसी के हुक्म को न मानना ये मेरे स्वभाव में ही था। अगर मुझे लगता था कि किसी व्यक्ति की कही हुई कोई बात ठीक नहीं है या कम से कम मेरे मुताबिक सही नहीं है, तो मैं कुछ ना कुछ करके रास्ता निकाल लेता था और आ, करता अपने मन की था। तो बहुत मैं मशहूर भी था इसके बारे में कि ये आदमी हो सकता है कहे ना कहे पर करेगा अपने मन की। तो इस तरह की बातें मेरे सहपाठियों में भी चलती थी और आ, मेरे माता पिता भी आ, कई दफ़ा इस बात को लेकर परेशान हो जाते थे कि ये, ये इसे तर्क से और बातों से या समझा लिया जाए तो बात बन जाएगी, वरना हो सकता है कि अगर इसने ठान लिया कि मैं कुछ और ढंग से करूँगा तो करेगा वही जो इसके मन में है। तो इस तरह की स्थितियाँ और और ये हम जानते ही हैं जिसको आप टीनेज कहते हैं, टीनेज में हर व्यक्ति जो है वो कहीं ना कहीं आदर्शवादी तो होता है और वो आदर्शवादी होता हुआ अपने परिवार और पारिवारिक संबंधों के प्रति, क्योंकि सबसे ज़्यादा संवेदनशील उनके प्रति ही होता है, तो सबसे पहला विद्रोह उसका अपने पारिवारिक जीवन की जकड़बंदियों से ही होता है। तो पटियाला ने मुझे मौका दिया कि मैं उस सबसे अचानक बाहर आ गया। हुआ ये था कि पटियाला में मेरे पिता ने घर बनाया था एक, तो वो बैंक के अंदर मैनेजर थे, उनकी, उनका तबादला हो गया क्योंकि मैनेजर तीन बरस से ज़्यादा किसी एक जगह के ऊपर होते नहीं हैं तो वो चले गए। लेकिन मेरे बड़े भाई वो भी बैंक के अंदर ही थे, उन, उस दौर में नौकरी लग गई थी, मेरे से पाँच साल बड़े थे तो वो तब तक नौकरी में थे। तो जब मैं पटियाला मतलब जिस दौर के अंदर हम लोग पटियाला आए तो हम लोग पहले तो माता पिता के साथ ही जाते थे, जहाँ कहीं उनका तबादला होता था, उनके साथ ही हम भी चले जाते थे। तो उनका बठिंडा तबादला हुआ तो मैं उस वक्त बठिंडा के अंदर था और ग्यारहवीं जमात में वहाँ से की। लेकिन जैसे ही की और इधर घर बन चुका था तो उन्होंने कहा कि उस घर के अंदर जो है हम पहले मुझे भेज दिया गया बड़े भाई के पास कि तुम अपने घर के अंदर बड़े भाई के पास रहोगे। फिर पीछे पीछे मेरा छोटा भाई आया, फिर उससे छोटा भाई आया। तो करते करते हम चार भाई, हम पाँच भाई थे कुल मिलाकर के। तो तीन भाई बड़े भाई के यहाँ ही एक एक करके पटियाला के अंदर हम लोग इकट्ठे हो गए। तो वो वो स्थिति थी, लेकिन हम, आप समझ सकते हैं इस बात को कि माता पिता के साथ रहते हुए आप एक अलग तरह का जीवन जीते हैं, लेकिन जब बात बड़े भाई और भाभी के आ, सामने रहते हुए जीने की होती है, जिनसे आपको कोई बहुत ज़्यादा दूरी भी नहीं होती और जिनका कोई ऐसा बहुत अनुशासन भी उस तरह का नहीं, क्योंकि मेरे भाई तो बड़े भाई बिल्कुल एकदम संत किस्म के आदमी थे, तो उनको तो किसी चीज़ की ऐसी कोई परवाह नहीं होती थी कि बाकी लोग क्या करते हैं। वो निश्चिंत थे, वो हमारी तरफ से निश्चिंत थे। तो मुझे एकदम से आज़ादी मिली और उस स्वतंत्रता का मैं कई तरह से फ़ायदा उठा सकता था, लेकिन मैंने अपने तरीके से प्रयोगशील होने में उसका लाभ उठाया। और प्रयोगशीलता भी ऐसी कि मैं जीवन के अंदर दो तरफ गया। एक तो मैं बहुत, क्योंकि पढ़ने का शौक तो मुझे था ही, तो एक तो खूब पढ़ना, जो किताब समझ में आए तो चाहे रात दिन हो जाए, जिन दिनों के अंदर मैं कोई किताब उठा लाता था तब उसी में डूबे रहना। और जब नहीं पढ़ता था तो फिर मैं नहीं ही पढ़ता था, फिर मैं कहीं बाहर ही होता था, कहीं घूमना फिरना। और घूमने फिरने का भी ये सिलसिला था कि जिस कॉलेज में, महिंद्रा कॉलेज के अंदर मैं बीए के अंदर मुझे दाखिल करवाया गया, तो वहाँ पर भाषण देने और कविता पाठ करने की प्रतियोगिताओं के अंदर मैं सबसे आगे था। और लगातार, यानी साल के अंदर बीस जगह, पच्चीस जगह, तीस जगह, जहाँ कहीं होता था मैं अपना एक झोला उठाता था और कविताएँ उठाता था और निकल जाता था या भाषण देने के लिए। तो और बहुत सारे पुरस्कार उन दिनों के अंदर जीते और वो सारी मेरी एक, लेकिन मुझे घूमने का शौक था, बाहर जाने का शौक था, इसी बहाने बहुत से मित्र मैंने बनाए होंगे। तो वो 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 एक दौर था, लेकिन वो जो स्वतंत्रता मुझे मिली उसने मुझे कई दिशाओं के अंदर मोड़ा। खास तौर पर जो मैंने खोज, जिसको आज मैं अपनी आध्यात्मिक यात्रा कहता हूँ, दोनों यात्राएँ साथ साथ चली उस दौर में।
पढ़ना लिखना और अपना, यानी एक लेखक के रूप में अपनी यात्रा को आगे बढ़ाना, वो भी बहुत गहनता से शुरू हो गया उस दौर के अंदर आकर के। और दूसरी तरफ़ एक आंतरिक खोज, वो भी बहुत गहराई के अंदर शुरू हुई। उसकी वजह भी मैं आपसे बताता हूँ। मेरे मन में एक वहम था, उसको मैं वहम ही मानता हूँ, वो बहुत समय पहले से था। मुझे भीतर से कहीं लगता था कि ये मेरा आखिरी जन्म होगा, सुनी सुनाई बात होगी। मुझे लगता था कि ये बहुत सारे लोग हैं, इस तरह की किताबें पढ़ी थी और हमारे घर के अंदर आर्य समाजी परिवार था तो पिताजी बहुत सारी धार्मिक किताबें और आध्यात्मिक किताबें ला करके रखते थे। उनको पढ़ने का शौक बहुत बचपन से हो गया था हमारे। तो जब मैं उनको पढ़ता था किताबों को तो इसी तरह की चीज़ें उसमें लिखी होती थी कि एक आ, कोई बच्चा है वो उठा है अचानक उसके मन के अंदर सत्य की खोज के लिए जिज्ञासा जागी और भीतर से आवाज़ आई ये तुम्हारा आखिरी जन्म होगा और उसने सत्य को खोज लिया। तो वो वो जो बातें थी बहुत बचपन से मेरे भीतर कहीं घर करती गई। आज मैं सोचता हूँ कि बचपन में यानी जब तक आपको होश नहीं आया होता उस दौर में आपको जो पढ़ा दिया जाता है, अगर वो आप अपने शौक से पढ़ लेते हैं तो वो चीज़ें आपके संस्कार में बदल जाती हैं। और मैंने वो चीज़ें शौक से पढ़ी थी, जाने क्यों। बहुत सारे बच्चे शायद इस तरह से उन चीज़ों में रुचि न लेते हों, लेकिन मेरे पास खाली वक्त को बिताने के लिए किताब से बेहतर चीज़ कोई दूसरी नहीं होती थी। जो किताब पढ़ी होती थी पढ़ लेता था। लाइब्रेरी जाना तो बहुत बाद में शुरू किया, तो लेकिन बहुत छोटे यानी जब से मैंने थोड़ा होश संभाला और पढ़ने लगा और जैसे किताब पढ़ना और पढ़ करके सुनाना आ गया तो जैसे ही हवन होता था घर में तो माता पिता बैठ जाते थे आसपास और कहते थे सुनाओ, मुझे किताब पकड़ा दी जाती थी और मैं उसके अंदर एक चैप्टर पढ़ के सबको सुनाता था सस्वर। तो ये ये एक संस्कार माता पिता ने बहुत बचपन के अंदर डाल दिया था। लेकिन उन उस दौर की जो कथाएँ पढ़ी उसकी वजह से एक वहम मन में आ गया कि जैसे बाकी लोग सत्य की खोज करते हैं मैं भी क्यों नहीं करूँगा। और आज भी वो जो सत्य शब्द है भीतर कहीं बैठा हुआ है कि वो खोजने की वस्तु होती है। जिस जिन खोजा तिन पाया गहरे पानी पैठ। बार बार ये ये, ये इस तरह की चीजें एक संस्कार की तरह इतने गहरे में चली गई हैं कि मैं उनसे कभी छुटकारा पा नहीं सका ताउम्र। आज भी नहीं पा आ, मेरे लिए ये संभव नहीं है कि मैं इस तरह की खोज को छोड़ दूँ और ये मान लूँ कि नहीं आ, अगर सत्य नहीं मिलता है, सब ये झूठी बातें हैं, फैलाई हुई बातें हैं, तो छोड़ दो। छोड़ने वाली बात समझ में नहीं आती। ये बात मैं मान सकता हूँ कि जिसे सत्य कहते हैं या सत्य की जितनी परिभाषित रूप है या जितनी चीज़ें आज तक कही गई हैं वो सही हैं या नहीं हैं, उस पर मैं सवाल मैं खुद भी उठा लेता हूँ और अपने लेखन में भी मैंने निरंतर वो सवाल उठाए हैं।
उन, उन सवालों को उठाने की पूरी हिम्मत मुझमें है। अपनी कही हुई बात पर भी सवाल उठाने की हिम्मत मैं अक्सर दिखाता रहा हूँ। जहाँ कहीं मुझे लगता रहा कि मैंने जो बात पहले कही है वो बात अब आ, मेरे हिसाब से आ, शायद कुछ भिन्न तरीके से होनी चाहिए तो वो भिन्न तरीके से जैसे होनी चाहिए मैं उसे जाने देता हूँ। और अपने भी विरोध में जाने की बात जो है मेरे मन में हमेशा रहती है और मुझे लगता है, और ये बात मैंने सीखी उस दौर में, पटियाला के उस दौर में, कि भाई कि अपनी किसी छवि के साथ चिपकना नहीं है। इस बात की ओर इशारा मुझे किया था ख़ास तौर पर अब बीच में प्रसंग चलाया है तो बीच में ही मैं आपको बता देता हूँ कि जब धर्मवीर भारती वहाँ पटियाला आए थे और उनसे मुलाकात हुई, एक छोटा सा अहाता था जिसके अंदर हम लोग रहते थे। वो अहाता आज के दिन जैसा अहाता नहीं है। अर्पण कुमार जी ने जब मुझसे वहाँ की पटियाला की कुछ तस्वीरें मांगी तो मैंने अपने अहाते का चित्र भी उनको दे दिया, लेकिन वो आज का अहाता है। वहाँ अब दुकानें बन चुकी हैं। जिस दौर में वहाँ हम लोग रहते थे तब वो अहाता ईंटों ईंटों का वाला फर्श था, नीचे कच्चा था, बीच में से नालियाँ निकलती थीं और शुरुआत में ही जो पहले दो तीन घर थे वो मोचियों के थे और वो लोग अपना काम करते थे, वहाँ पर उन्हीं का घर था और चमड़ा धोना और उसकी एक बदबू भी नालियों के अंदर आती थी, उसको काटना दुकान बाहर की तरफ़ थी उनकी, लेकिन काम तो उनका वहीं पर चलता था। तो वो जो दो तीन दुकानें थी वही सब मैं, मैंने देखा और उसको इसी आधार पर मैंने एक कहानी भी उस दौर में लिखी थी जिसका नाम था चमड़े की गंध वाली विरासत। ये धर्मयुग में छपने वाली मेरी दूसरी कहानी थी। पहली कहानी यूटोपिया नाम से छपी थी जो सन चौहत्तर के अंदर आई थी और ये सन उसके थोड़ा थोड़ा समय बाद ही सन पचहत्तर में। तो ये ये कहानी मेरे उस अहाते के ऊपर ही है, उस तरह के माहौल में और उस माहौल के अंदर जो चीज़ इन अब कहानियों का भी ज़िक्र चला है तो मैं ये बता देता हूँ कि धर्मवीर भारती उस अहाते में आए थे और उस अहाते का ये जो दृश्य मैं आपसे बाँध रहा हूँ वो इसलिए भी बाँध रहा हूँ ताकि ये आपको अंदाज़ा हो जाए कि उस उस बदबूदार जगह के भीतर से होकर के गुजरते हुए मेरे घर में पहुँचने में धर्मवीर भारती को कोई संकोच नहीं था। उनके साथ परेश जी गाड़ी के अंदर बैठे हुए थे और साथ में चीफ सेक्रेटरी बैठे हुए थे, जो उनको घुमाने के लिए निकले थे, क्योंकि वो तब तक उनको पद्म भूषण या पद्म विभूषण हो चुके थे और सरकारी गेस्ट हाउस में चंडीगढ़ के अंदर उनको रखा गया था और उनको घुमाने का जिम्मा चीफ सेक्रेटरी को दिया गया था कि आप जाइए, शायद वो वैसे भी साहित्य के संस्कार रखते होंगे तो भारती की जी के साथ घूमने को मिलेगा तो साथ आ गए होंगे। तो मुझे नहीं मालूम कि उसके पीछे क्या कारण था, लेकिन वो वहाँ कार में बैठे हुए थे, ये इतना मुझे आज भी याद है। और जब मैंने उनको कार में वहाँ बैठे हुए देखा तो हालाँकि कार सड़क के ऊपर खड़ी थी और अहाता थोड़ा दूर ही पड़ता सड़क से, अहाते के बीच में थोड़ी दूरी तो है, लेकिन वहाँ बैठे हुए भी वो बाहर को झांकते हुए रुमाल अपने नाक के ऊपर रखे हुए थे कि उनको बहुत बदबू आ रही है यहाँ पर। ये किस किस तरह की जगह के अंदर ये आदमी रहता है और ये धर्मवीर भारती जैसे लेखक, इनको क्या हुआ है, इतने बड़े संपादक हैं, एक बदबूदार जगह में एक नामालूम आदमी है। मैं मैं तब तक छात्र ही था, एमए का स्टूडेंट था, एमए फर्स्ट ईयर में पढ़ रहा था, मैं अंग्रेजी कर रहा था उन दिनों के अंदर। तो उसको मिलने के लिए वो वहाँ पर अहाते के भीतर चले आए हैं परेश जी को साथ लेकर के। तो ये एक विचित्र बात थी और उसने मुझे चौंका भी दिया था। लेकिन जब ये घटना घटी और उन्होंने कहा कि मुझे पहचानते हो, तो मैंने उनको देखा, फिर मुझे लगा भी कि उनकी फ़ोटो देखते थे हम लोग, धर्मयुग में चित्र तो छपता ही था, तो या उनके कई चित्र दूसरे देखे थे, तो मैंने परेश जी की तरफ देखा, वो तो मेरे मित्रों के अंदर शुमार हो गए थे तब तक। परेश जी को देखा, उन्होंने कहा पहचानो, वो भी मेरा इम्तिहान लेने पे आ गए। तो मेरे मुँह से निकला धर्मवीर भारती, और वो हैरान हुए, कहते अच्छा पहचान लिया, तो चलो ठीक है। उन्होंने मुझे थपथपाया, कहा कि मैं तुम्हें सिर्फ देखना चाहता था, अभी मेरे पास समय नहीं है, मैं पटियाला घूम रहा हूँ, पटियाला मुझे इलाहाबाद जैसा लग रहा है, और ये देख करके मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि जिस तरह का एक परंपरागत शहर इलाहाबाद, जो मेरा अपना शहर है, वैसा ही शहर, उससे मिलता जुलता शहर आज मैं देख रहा हूँ। तो तुम्हारे पास लेकिन वक्त हो तो तुम मुझसे मिलने के लिए चंडीगढ़ गेस्ट हाउस में आ जाना, शाम को फुर्सत से बात होगी। तो ये कह करके वो चले गए और मैं शाम को उनके यहाँ चंडीगढ़ पहुँच गया, गेस्ट हाउस में बैठे। वहाँ उन्होंने मुझे बात कही थी, उन्होंने कहा कि देखो आ, तुम छपने लगे हो, कहानियाँ भी लिख रहे हो, कविताएँ भी लिख रहे हो, इस समय तुम्हारी रचनाशीलता के भीतर एक गहराई, एक खास तरह का संघर्ष, एक एक जीवंतता दिखाई दे रही है। लेकिन जिस दिन तुम्हें ये लगे कि अब तुम्हारा ये लिखना तुम्हें आनंद नहीं दे रहा, तुम्हें तुम्हें भीतर से कहीं एहसास हो कि तुम खुद को दोहरा रहे हो, उस दिन लिखना बंद कर देना, जबरदस्ती मत लिखना। तब उस दिन भी मुझे ये संकेत मिला था कि हम जो जब लेखक बनने की कोशिश करते हैं तो उससे चिपटना आरंभ कर देते हैं, उसके साथ जैसे एक ऐसा रिश्ता बना लेते हैं कि जैसे हम लेखक बनने के लिए पैदा ही हुए थे। और ये जितने बड़े लोग हैं, मैं मुझे लगता है साहित्य में भी वो तमाम लोग ये जानते रहे होंगे कि ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो तामुर उम्र रहने वाली या टिकने वाली होती होगी। कोई जयशंकर प्रसाद जैसे कोई विरल लेखक होंगे जो ताउम्र जिन्होंने जो लिखा वो सब उच्च कोटि का था, लेकिन बाकी तमाम लोगों के जीवन में मैं देखता हूँ उतार चढ़ाव आए हैं, या उन्होंने किसी ने किसी ढंग का लेखन किया, कभी किसी ढंग का, तो ये भी हुआ। और वो जो इसी वजह से हुआ ये भी कि जब कमलेश्वर जी ने ये मुझे संदेश भिजवाया कि अब तुम कविता कहानी लिखना छोड़ करके रजनीश आश्रम बैठ जाओ, वो तुम्हारे लिए बेहतर होगा, तो मुझे बात समझ में आनी आरंभ हो गई कि लेखक की छवि से चिपट करके जीवन बिताने का कोई अर्थ नहीं है। मुझे अपने जीवन को अपने तरीके से, अपनी शर्तों से और अपने अर्थ अपने अर्थ खोजते हुए देखना और समझना होगा। कोई चीज़ ऐसी नहीं है इस जीवन के अंदर जो जो हमें सच के करीब ले जाती हो। और और इसीलिए फिर मैं बहुत एक एक तरह से भीतर भीतर से एक स्वतंत्रता और गहरी आई कि मैं कुछ भी प्रयोग कर सकता हूँ। ज़रूरी नहीं है कि मुझे ये लिखना ही है। अब पटियाला में इस छवि के निर्माण के लिए जो किया था उसकी भी एक हल्की सी छोटी सी झलक आपको चलते चलते मैं दे देना चाहूँगा कि हम लोग करते क्या थे। एक छोटा सा हमारा ग्रुप बन गया था लेखकों का ही। उसमें मेरा छोटा भाई भी शामिल हो गया था, अशोक सुधांशु के नाम से वो लिखा करता था। और मुझे एक दिन हैरानी हुई जब उसकी एक कविता मैंने अचानक धर्मयुग में देखी तो वो लिखते ही वो धर्मयुग में पहली कविता छप जाए ऐसा उस दौर के अंदर बहुत कम होता था, लेकिन उसमें अवश्य एक प्रतिभा रही होगी। हालाँकि अब तो उन्होंने लिखना छोड़ दिया है मेरे भाई ने, वो सीधे पूरी तरह से एक दूसरी दुनिया जिसको व्यावसायिक दुनिया कहते हैं उस दुनिया के अंदर चले गए हैं। लेकिन उस दौर में हम लोगों का एक पूरा एक समूह था, उसमें जगमोहन कौड़ा और दूसरे तमाम लोगों को मैं याद कर पा रहा हूँ, जो जो तमाम लोग बैठते थे, बातें होती थीं और लेखन होता था। इतना ही नहीं, साहित्यिक आयोजन तक हम हम लोग करने लगे थे। एक छोटी सी पत्रिका निकालने लगे थे सौरभ नाम से। एक राजकुमार कौशल नाम के आदमी थे, वो योगी राज के नाम से उसके संपादक हो गए थे। उन्होंने अपना नाम बदल लिया था और योगी राज वो क्यों हुए होंगे मैं नहीं जानता, लेकिन संभव है कि हम लोगों की जब आपस में बातें होती थी तो मैं योग साधना और उन तमाम चीज़ों की बात तो अक्सर किया ही करता था। और क्योंकि वो मेरे अपने जीवन जीने की एक शैली, एक तरीका भी था कि मैं जीवन को उस तरीके से भी खोजना, पकड़ना और समझना चाहता था। मैं अपनी जिसे हम सांस्कृतिक ज़मीन कहते हैं <clears throat> भारत की, जिसके संस्कार मुझे कहीं घर से ही मिले थे, उसको त्याग करके चलने के लिए कभी राजी नहीं हुआ। मुझे लगता था कि अपनी ज़मीन, अपनी सांस्कृतिक ज़मीन के अंदर ही हमारा अपना सच तो वहीं छिपा है। हालाँकि उसको खोजने के तरीके बहुत से हो सकते हैं। इसीलिए मैं दर्शन की तरफ बहुत जल्दी गया। लिखने से भी पहले मैं फिलॉसफी की और साइकोलॉजी की किताबें ज़्यादा पढ़ने लगा था। साहित्य की किताबें शायद कम पढ़ता था, लेकिन मनोविज्ञान और दर्शन की बहुत सारी किताबें उस दौर के अंदर मैंने पढ़ ली थी। आप लोग जानते ही होंगे उस दौर के अंदर मॉस्को पब्लिकेशन की तरफ से बहुत सस्ती किताबें मार्क्सवाद और उससे जुड़े हुए दर्शन चिंतन की भारत के अंदर यानी स्टॉक पाइलिंग हो गई थी, ढेर लगे होते थे। आप जाइए और बहुत कम पैसे के अंदर बहुत मोटी किताब उठा लाइए, बड़ी ज्ञान का भंडार है उस किताब के अंदर और कुछ पैसा नहीं लगता था। और मैं ये भी था कि बहुत ज़्यादा पैसे होते भी नहीं थे हम लोगों के पास। पिताजी दूसरे शहर में थे, हम लोग दूसरे शहर में थे, वहाँ से थोड़े बहुत पैसे जो वो भेजते थे, उसमें जो जेब खर्च थोड़ा बहुत हमें मिलता था, उसमें जो कुछ मिल, बचना, उसमें ज़्यादा तो किताबें खरीदने का ही शगल था। अब किताबें भी कैसे खरीदी जाएं, नई किताब के ऊपर तो पूरे महीने भर की जो यानी जेब खर्च जो है वो एक ही किताब खरीदने में निकल जाता। तो हम लोगों ने एक ठिकाना खोजा हुआ था वहाँ पर, जो आदमी दिल्ली से किताबों का बंडल बांध करके लाता था, जो कबाड़ का, कबाड़ के अंदर बेची जाती किताब जाने वाली किताबें होती थी, और वो ढेर लगा देता था एक छोटे सी अंदर जाकर के एक घर के पिछवाड़े के अंदर उसने कमरा इस काम के लिए रखा हुआ था और भरा हुआ था वो किताबों से। वहाँ सारी कबाड़ की किताबें होती थी, कहता था सब ले जाओ और हर किताब की कीमत एक रुपया दो रुपया जो भी उसको ठीक लगता, जो वो कह देता था हम पकड़ा देते थे, क्योंकि वो इतना कम बोलता था, हमें लगता था इस कीमत में तो ये किताब क्या चार किताबें और भी हम उठा करके ले जा सकते। तो वहाँ से उठाते थे तीन चार किताबें जो हमें पसंद आती थी और, और ले आते थे और, और फिर पढ़ते थे उसको। लाइब्रेरी जाना वो अलग बात है, लेकिन अपनी किताब खरीद करके, क्योंकि उसको आप जितनी देर तक चाहे रखें, उस पर आप पेन से रेखांकन करें, उसके ऊपर नोट्स ले लें, जो भी आप करना चाहें, वो किताब आपकी अपनी है तो वो आपके अपने जीवन का हिस्सा, वो आपका एक, आपकी एक सहचरी हो जाती है। तो, तो इस तरह की, तो मार्क्सवाद में रुचि भी उन दिनों में बहुत बन रही थी। और मार्क्सवाद जिस तरह से आध्यात्मिक विषयों को लेकर के जो लिख रहे थे वहाँ पर, वहाँ के चिंतक, उसको पढ़ते हुए मुझे जो बात समझ में आई वो मुझे लगा कि भारत के मार्क्सवादी, यानी मैं उस दौर की बात बता रहा हूँ जब समझ मेरी ज़्यादा विकसित नहीं हुई थी, लेकिन मुझे ये बात समझ में आ रही थी कि हिंदी में जिस तरह की प्रगतिशीलता और उससे जुड़ी हुई जो बात की जाती है अक्सर, वो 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 बात उथ, उथली है। मार्क्सवाद ठीक उसी तरह से धर्म और अध्यात्म को ग्रहण नहीं करता जिस ढंग से धर्म और अध्यात्म की दुश्मनी तक हमारे प्रगतिशील चिंतक चले जाते हैं। और और ये बात मैंने बाद में, यानी जब हमने नामवर सिंह को पढ़ा या दूसरों को पढ़ा, तब उन्होंने ये बात उठाई भी कि मार्क्स की निगाह के अंदर धर्म जो है वो सामान्य जन की जो आह है, उसकी पीड़ा है, उसके टूटने की, उसके भीतर से उठने वाली रुदन की जो आवाज़ है, उसके आत्महीन हो जाने की जो स्थितियां, उससे होने वाली पीड़ा, उस उसको बयान करता है धर्म। लेकिन ये भी है कि वो उन्हीं लोगों के लिए एक सहारा है जिन लोगों ने अपनी आत्मा खो दी होती है। निश्चित रूप से वो उन्हीं का सहारा है, दूसरों का तो सहारा हो नहीं सकता। तो यानी और और धर्म और अध्यात्म के बीच फ़र्क भी था मार्क्सवादी चिंतकों में, ये भी मैं उस दौर में महसूस करता था कि ये दोनों एक ही चीज़ नहीं है। क्योंकि बार बार ये बातें वहाँ उठती थी कि जब कम्युनिज्म आएगा और कम्युनिज्म आने के बाद वर्गहीनता का साम्राज्य होगा तो जो लोग वर्कर्स हैं, जो श्रमिक हैं, जो हाथ से काम करते हैं, उनके पास फुर्सत होगी। तो फुर्सत में वो क्या करेंगे? फुर्सत में वो प्रकृति के करीब जाएँगे। कोई आदमी नदी के किनारे जाकर के मछली पकड़ सकेगा, कोई बांसुरी बजा सकेगा और उस समय वो प्रकृति से एकाकार होते हुए अपनी आध्यात्मिक ऊंचाइयों को छू सकेंगे। ये बात मैंने पढ़ी, स्वयं पढ़ी और उस तरह के मार्क्सवादी चिंतक भी ये बात लिख रहे थे कि वो वो फिर आपके उसी यथार्थवादी जीवन शैली के भीतर से प्रकट होने वाला आपका एक अलग तरह का अध्यात्म होगा। तो वो वो बात वो कह, कहते थे और ये बात मैं पढ़ता था, लेकिन हिंदी के अंदर मुझे इस तरह की बात कहीं दिखाई नहीं देती थी, बल्कि हुआ क्या कि जब मैंने ये बातें पढ़ी तो जो पत्रिका हम लोग निकालते थे सौरभ नाम से, उसका, उसके एक अंक की योजना बनाई। उस अंक का नाम दिया, विशेषांक कम कम निकालते थे, लेकिन मैंने वो विशेषांक की तरह निकाला। उसका नाम था भारतीय मार्क्सवाद की भूमिका। अब ये जो भारतीय मार्क्सवाद है, ये ये बात भी मुझे बाद में भी, अभी तक भी लगता है कि इसकी खोज हमें अपने तरीके से करनी ही पड़ेगी रास्ता कोई नहीं है, लेकिन तब अध कचरे रूप में की होगी। इसमें <clears throat> इस बात को स्वीकार करने में मुझे कोई हर्ज नहीं है आज कि, लेकिन लेकिन मैं उस दिशा में चला गया था कि भारतीय मार्क्सवाद अलग तरह का होगा। और जो बात मैं आपसे साझा करना चाहता हूँ वो ये है कि जब मैंने वो अंक निकाला भारतीय मार्क्सवाद नाम से, तो उसको लेकर के बहुत सारे जो हमारे मार्क्सवादी मित्र थे वो हमसे नाराज हो गए। वो कहते ये क्या लिखा है, मार्क्सवाद के अंदर कहाँ लिखा है कि आध्यात्मिक ऊंचाइयाँ भी यथार्थवादी जीवन शैली के भीतर से अंततः हासिल करने लायक हो जाती हैं, कहाँ लिखा है दिखाओ। तो मैं खोज खो, खोज करके अगर वो मेरे साथ चलते, मैंने पन्ने रंगे हुए थे तो रेखांकन किए हुए थे, तो मैं उनको दिखा देता, लेकिन कोई मेरे साथ मेरी किताबों तक तो नहीं पहुंचा। लेकिन हुआ क्या कि वहीं पर हमारे एक मित्र थे, कवि मित्र, बड़े कवि हैं, मार्क्सवादी कवि हैं, और कविताएँ भी उनकी छपती रहीं पहल आदि के अंदर और दूसरी जगह उनकी कविताएँ आती थीं। वो इस बात को लेकर खासे नाराज भी हुए। मेरी मुलाकात भी उन दिनों हुई थी उनसे, तो मुझे कह रहे थे कि नहीं, ये तुमने जो लिखा है इसके लिए तुमने कोई उदाहरण नहीं दिए, या तो उदाहरण लाओ नहीं तो हम नहीं मानेंगे। और जब वो नहीं माने तो उन्होंने एक आलेख लिखा उन दिनों के अंदर, भारतीय मार्क्सवाद बनाम बखेड़ावाद, और ये करके पहल के अंदर छपवाया। उनके नाम से वो पहल में उस दौर में मेरे विरोध में निकलने वाला, यानी मेरी आलोचना पद्धति या चिंतन पद्धति के विरोध में मार्क्सवादी खेमे में छपने वाला वो पहला आलेख था और वो एक बड़े कवि, मैं उनका नाम जानबूझ के नहीं ले रहा हूँ, वो आज भी मेरे प्रिय मित्रों में से हैं, लेकिन हम, हमारे मतभेद मतभेद होना अलग बात है। उनको वो लगता था कि ये बखेड़ावाद है और मैंने किया क्या था वो भी आपसे साझा कर लेता हूँ। मैंने किया ये था कि वेद मंत्रों के भीतर से मनसा परिक्रमा के मंत्र निकाले <clears throat> और मनसा परिक्रमा के निकाल करके ये दिखाया कि छह दिशाओं के अंदर छह तरह के लोग हैं जो हमारे अवरोधक हो सकते हैं और छह तरह के देवता हैं जो हमारी रक्षा करते हैं उन अवरोधकों से। तो हमारे सामाजिक विकास में वो चीज़ें अवरोधकों की तरह हैं। तो अवरोधक कौन से हैं उनको फिर मैंने चिन्हित किया कि मार्क्सवाद तो कहता है कि वर्ग संघर्ष और जो दमन, शोषण और तमाम दूसरी चीज़ें, यानी निम्न वर्गों का शोषण करना, पूंजीवाद के आधार पर बहुत ज़्यादा लालच का फैल जाना और उस लालच के कारण प्रतिस्पर्धा का पैदा हो जाना जो पूंजीवाद के भीतर है, तो वहाँ पे इस तरह की चीज़ों को चिन्हित किया गया। हमारी अपनी ज़मीनी जो समझ थी उसके भीतर से कुछ दूसरी चीज़ें आई, जैसे वहाँ पे आया कि जो चीज़ें हमें बंधन में डालती हैं, तो मुझे वहाँ से लगा कि बंधन में डालने वाली बहुत सी चीज़ें हैं, तो असित का विरोध है उसके अंदर। तो असित से कैसे हम निकलेंगे, बंधन रहित कैसे होंगे, तो बंधन रहित होने के लिए हमें मुक्ति की तरफ जाना पड़ेगा, तो मुक्ति की तलाश उसके भीतर आ गई। इसी तरह के तमाम दूसरे शब्द थे। एक शब्द का अर्थ था कि जो प्रदूषण है, एक शब्द का अर्थ था कि जो तिरछे चलने वाले लोग हैं, यानी जो कूटनीति और दोहरापन और पाखंड है, तो पाखंड भी हमारे समाज का एक बहुत बड़ा दुर्गुण है। <clears throat> बल्कि पाखंड की बात से मुझे ध्यान में आता है कि मेरे हाल ही में जो मित्र लाल बहादुर वर्मा जी, उन पे कार्यक्रम किया था, उनके साथ जो मेरी आखिरी बातचीत हुई थी उसमें वो कह रहे थे कि मैंने भारत में प्रबोधन के लिए बहुत प्रयास किए, लेकिन आज मैं महसूस करता हूं कि भारत में आ, इतना पाखंड है जितना पाखंड मैंने पूरी दुनिया में किसी अन्य देश में नहीं देखा है। हम लोग भारतीय संस्कृति और तमाम चीज़ों को लेकर के इतने अधिक पाखंडी हो गए हैं कि यथार्थ को स्वीकार करने के लिए राजी नहीं है। और जो लोग प्रगतिशील होकर के दिखाते हैं, परिवर्तन कामी भूमिका के अंदर चले जाते हैं, वो भी सत्य को स्वीकार करने की बजाय सत्ता की अपनी भूख को छिपाने के लिए पाखंडपूर्ण आचरण किया करते हैं। तो दोनों तरह का पाखंड है भारत के अंदर। तो अगर वहां पे उन पंक्तियों के भीतर से मैं उस पाखंड को निकाल रहा था, प्रदूषण को निकाल रहा था, या बंधन मुक्ति को निकाल रहा था, और ये ये जानने की कोशिश कर रहा था कि ये हो सकता है हम, या अस्पृश्यता को निकाल रहा था, <clears throat> तो ये हमारे अपने, क्योंकि अस्पृश्यता को मैंने निकाला था श्वित्र से, श्वित्र का विरोध है, तो श्वित्र जो है वो कोढ़ी होते हैं जिनको हम अस्पृश्य मानते हैं। तो ये ये चीजें यानी अस्पृश्यता हमारे समाज का विरोध अवरोध हो सकती है, ये वेदों के अंदर है, तब तब से लेकर के अब तक वो चीजें पड़ी हुई हैं, और संभवतः वो हमारे अपने समाज की उस दौर में जो मनीषा को दिखाई देता होगा कि इन तमाम चीज़ों से अपने समाज को आज़ाद करना है, उसके भीतर से निकली हुई वो चीज़ें रही होंगी। तो उन चीज़ों को मैंने वहाँ रेखांकित किया था। तो ये उस दौर की बातें मैं याद कर रहा हूँ कि वो उस आलेख में, लेकिन वो पहल में छपा हुआ आलेख आज भी वो तमाम चीज़ें वहाँ पे कोट की गई थी और कहा गया था कि देखिए भारतीय परंपरा और संस्कृति के नाम पर ये जो बातें कही गई हैं, इनका कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है, इनकी इनकी किसी ढंग से हम पुष्टि नहीं कर सकते। तर्क सम्मत तरीके से, वैज्ञानिक तरीके से समाज का विश्लेषण होता है जो वर्ग विभाजन के आधार पर ही हो सकता है। तो उन तमाम चीज़ों को परे करने के लिए ये परंपरा की बैक डोर से एंट्री की जा रही है, वहाँ से लाया जा रहा है। तो इन चीज़ों का विरोध करना पड़ेगा। ये बखेड़ावाद है जिससे हमें उल्टे ज़्यादा सतर्क होने की ज़रूरत है। तो खैर ये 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 भी बातें थीं जो मेरी एक तरह की जो छवि निर्मित हो रही थी उस छवि को ध्वस्त करने का वाला मामला है। यानी आप देखिए, मैं सिलसिलेवार तरीके से आपसे वो तमाम चीज़ें साझा कर रहा हूँ कि कैसे एक के बाद एक मेरी छवियाँ ध्वस्त हुई। प्रगतिशील होना या समाज की चिंता करना या रूपांतर करने का जो तरीका मुझे मिल रहा था, वो तरीका था कि मैं अपने समाज में जो संस्कृति की जड़ें हैं, अपनी ज़मीन है, उसको छोड़ करके अपना विश्लेषण नहीं ला सकता। मैं किसी विदेशी ग्रंथ के आधार पर अपने समाज के विवेचन विश्लेषण के लिए तैयार नहीं हूँ। तो लेकिन मेरी इस सोच को जो जिसे हम पारंपरिक वैज्ञानिक तथाकथित मार्क्सवादी सोच कहते हैं, उसके द्वारा उसका, उसे किस तरह से ध्वस्त किया गया कि पहल जैसी पत्रिका मेरे विरोध में आलेख छपवा दिया गया। कहानी के अंदर अगर मैं सामाजिक यथार्थवाद के उथलेपन का विरोध कर रहा हूँ तो कमलेश्वर जैसे लोग मुझे कह रहे हैं कि मुझे कहानी से संन्यास लेकर के रजनीश आश्रम बैठ जाना चाहिए। और चलिए फिर रजनीश आश्रम का एक विकल्प बचता था और मैं वाकई रजनीश आश्रम चला गया था। चला इस तरह से गया था, वो भी कथा आपसे थोड़ी बहुत साझा कर लेता हूँ। हालाँकि इतना कुछ बातें करते हुए गड़मड़ तरीके से चला आ रहा है कि मुझे लगता है कि पता नहीं एक सिटिंग के अंदर मैं अपने पटियाला प्रवास की उन तमाम स्मृतियों को, यादों को समेट पाऊँगा या नहीं पाऊँगा। लेकिन खैर, जितना भी संभव होगा वो चीज़ें मुझे कहने लायक तो आज लग ही रही हैं। तो हुआ क्या था कि मुझे मे, मे, मेरा अचानक सिलेक्शन हो गया था एक्साइज के अंदर। सिविल सर्विस की नौकरी थी। नंबर मेरे बहुत अच्छे आते थे, मैं लगभग टॉपर ही था लगभग हर जमात के अंदर। यूनिवर्सिटी में यानी दसवीं जमात में चौरासी परसेंट नंबर थे, तो यूनिवर्सिटी में फोर्थ था पंजाब यूनिवर्सिटी में। बीए में था तो दूसरे नंबर पर आया था। दो गोल्ड मेडल मेरे नाम हुए, हिंदी एमए का गोल्ड मेडल मिला मुझे, प्रभाकर का गोल्ड मेडल मिला, वगैरह वगैरह। तो खैर तो उस तरह की कोई दिक्कत नहीं थी। एकेडमिक कैरियर मेरा बहुत अच्छा था, बावजूद इसके कि मैं पढ़ने में और एकेडमिक पढ़ाई के ऊपर मैंने बहुत कम समय दिया, बहुत कम पढ़ता था, लेकिन मुझे फ़ायदा किस बात का होता था, एकेडमिक किताबों का नहीं। जब मैं वहाँ पे जाके पेपर में लिखता था तो मेरे जवाब के अंदर समाज शास्त्र, इतिहास, मनोविज्ञान, अध्यात्म, वेद शास्त्र और जाने क्या क्या वो सब चलाता था, और जो आता था मैं लिख देता था, और लिखता था तो उतने ही नंबर भी आते थे। तो ये ये उसका राज था, लेकिन वो उसको बताने का कोई ऐसा बहुत तुक नहीं है। लेकिन ये तय था कि मैं बहुत ज़्यादा एकेडमिक स्टडीज़ के ऊपर मैंने डिवोट नहीं किया, लेकिन मुझे वो तमाम चीज़ें मिलती चली गई, एकेडमिक प्राप्तियां जिनको आप कहते हैं। तो उसी आधार पर मैं सिविल सर्विस में चला गया आरंभ के अंदर ही। फिर वहाँ जाते ही मैंने पाया कि वो पूरा का पूरा जो विभाग था भ्रष्टाचार से ऊपर से नीचे तक रंगा हुआ था। अब भ्रष्टाचार की स्थिति ये थी कि अगर मैं वहाँ पर रिश्वत लेता हूँ तो मैं अपने उन उसूलों के साथ विश्वासघात करता हूँ, नहीं लेता हूँ तब भी मैं उसका भागीदार हूँ, उससे बाहर निकलने का कोई उपाय नहीं था। उपाय इसलिए नहीं था क्योंकि चेन थी पूरी। मान लें मुझे कोई खास काम करने के लिए वहाँ पे कहा गया कि आपने फलां चीज़ के बारे में कोई रिपोर्ट करनी है, और मैंने वो फलां चीज़ के बारे में रिपोर्ट की। अब वो रिपोर्ट अगले ऑफिसर के पास जानी है, उसकी जो नोटिंग है वो नीचे क्लार्क और स्टेनो की तरफ से आनी है, उसके फाइलों के ऊपर जो कुछ होना है वो किसी अलग क्षेत्र से आना है। तो वो जितनी चीज़ें हैं उसके अंदर चार पांच लोग, छह लोग जो हैं शामिल हैं। अब वो छह लोग जो हैं सारे के सारे उस चेन के, जो रिश्वत आनी है वो वो हमारे ज़रिए तो आनी नहीं, मैंने तो मांगनी नहीं है, ना मेरे ऑफिसर ने मांगनी है। वो किसी एक लेवल के ऊपर, वो क्लरिकल लेवल पर या चपरासी के लेवल पर या किसी एक के, वो कहीं ना कहीं से उनको सजेशन चला जाता था कि इस काम को करवाने कितने होंगे। एक जगह वो पैसे इकट्ठे हो जाते थे, उसके बाद बांटने के लिए बैठ जाते थे कि ये फलां ऑफिसर का इतना हुआ, फलां का इतना हुआ, फलां का इतना, और ये बड़ी विचित्र स्थिति थी। अब आप इसको न भी लेंगे तो क्या होगा, जो आपके यानी छह लोगों में अगर वो पैसे बंटने हैं तो वो पांच में बंट जाएंगे। आप आप उससे बाहर कैसे हुए? आप आप ना लीजिए, आपको क्या फर्क पड़ता है? तो यानी ये ये जो स्थितियां थीं इनसे मैं मानसिक तनाव की स्थिति में चला गया, और गहरा मानसिक तनाव और क्षोभ। मुझे लगता था इस समाज के साथ भीतर रहते हुए इस समाज से बाहर जाने का तो कोई रास्ता, भीतर से कैसे लड़ोगे आप? आप न बड़े ऑफिसर से लड़ सकते हो, न निचले लोगों से लड़ सकते हो। उन सब के तमाम लोगों के आगे, यानी जिसे आप कहें कि सरकारी तंत्र में हर आदमी का कोई ना कोई संरक्षक, पेट्रोनेज जो है कहीं ना कहीं से उसको प्राप्त है, तो आप किसी का कुछ बिगाड़ ही नहीं सकते हैं। अब की, की, कीजिएगा क्या? आप, आप कुछ करना भी चाहेंगे तो अंततः अपने आप को ही परेशानी के अंदर डालेंगे। तो मैं उचाट।
व्यावसायिक रूप में मैं जिसे प्राप्ति समझता था छः महीने के अंदर, साल भर के अंदर मैं उचाट हो गया। और छः महीने साल में उचाट इसलिए भी हुआ कि जिस जगह पे मुझे भेजा गया, वो एक तरह की पहली ही मेरी जो पोस्टिंग थी वो पनिशमेंट पोस्टिंग। पनिशमेंट पोस्टिंग भी क्या, वो भी आपको अब सब चीज़ें चली आ रही हैं तो बीच में <clears throat> वो भी बताना मैं ज़रूरी समझता हूँ कि जब हमारी ट्रेनिंग हुई, तीन महीने की ट्रेनिंग थी उसको ज्वाइन करने से पहले पोस्टिंग को। तीन महीने की ट्रेनिंग की तो हमारे जो डेप्यूटी कमिश्नर रैंक जो एक्साइज के डेप्यूटी कमिश्नर थे, उनके अंडर वो सारी ट्रेनिंग हो रही थी। तो जैसे ही गए, उनको पता लगा कि ये लड़का थोड़ा सा अच्छा है, पढ़ाई लिखाई इसकी अच्छी है तो वैसे भी टॉप रैंक्ड है हमारे सिलेक्शन लिस्ट के अंदर। तो उन्होंने मुझे बुलाया कि मेरा बेटा जो है उसको अंग्रेज़ी नहीं आती, तुम अंग्रेज़ी भी नहीं आती और मैथ्स भी नहीं आता और उसको थोड़ा हिंदी भी वो रखी हुई है, उसने सुना है कि तुम्हें ये सारी सब सारी चीज़ें आती हैं, उसको घंटा भर आकर के पढ़ा दिया करो। मैं शुरू शुरू में चला गया, महीना भर पढ़ाया, फिर मुझे लगा कि ये आ, मतलब मैं क्या कर क्या रहा हूँ, ये अपना समय ज़ाया कर रहा हूँ सिर्फ इसलिए कि उस डेप्यूटी कमिश्नर को खुश करना है। मैंने वहाँ जाना बंद कर दिया। महीना भर पढ़ाया, उसके बाद इधर उधर इधर उधर उन्होंने एक दो बार कहा कि तुम आए नहीं। हाँ, मैं थोड़ा व्यस्त हो गया था, मैं मेरी एक मीटिंग आ गई थी, मेरा फलां हो गया था, मेरे वो लेखकों की सभा हो गई थी, इस तरह की बातें कह कर और, और था भी ऐसा ही कि मेरी अपनी बहुत सारी एंगेजमेंट्स थी अपने तरीके की, तो मैं उनमें अपना समय लगाना चाहता था, मैं नहीं गया। और नहीं गया तो वो मुझसे रुष्ट हो गए और वहाँ से जब तीन महीने के बाद विदायगी पार्टी हुई, मुझे मंच पे भी नहीं आने दिया गया। और बाद में जब पोस्टिंग्स मिली तो मुझे एक ऐसी जगह पे भेज दिया गया जहाँ ना पानी ना ना घर ना रिहाइश, एक गांव के पास एक मुल्ला, चंडीगढ़ के बाहर कहीं जाकर के एक मुल्लापुर गांव है, नया बैरियर एक एस्टेब्लिश हो रहा था, तो वहाँ पर मेरी पोस्टिंग करके मुझे पनिशमेंट ट्रांसफ़र दे के भेज दिया गया। और वहाँ भी मैंने बहुत सारे यानी भ्रष्टाचार के बहुत से नमूने देखे और नमूने भी ऐसे देखे कि एक एक मैंने ट्रक पकड़वा दिया खा, खाली बोतलों का शराब का, और उसके केस के अंदर कहाँ कहाँ से सिफारिशें आ रही थी उसको छुड़वाने के लिए। जब हम चेकिंग करते थे तो एक दफ़ा एक चेकिंग के अंदर एक एमएलए महिला थी, वो वो फंस गई और वो गार्ड उतर करके आया कि आप इनकी तलाशी नहीं ले सकते, तो एमएलए है, दिमाग के ऊपर तो ये था कि हम तो लेखक होते हैं और आदर्शवादी होते हैं, बिना चेकिंग के हम कैसे जाने देंगे। तो मैंने कहा नहीं, चेकिंग तो एमएलए की भी होगी। <laughs> तो मैंने कहा, वो भी नाराज़, उन्होंने भी तो, तो ऊपर शिकायतें कर और शिकायतें करने के बाद कमिश्नर साहब भागे चले आ रहे हैं, तुमने क्या किया, तुमने क्या किया। तो मैंने कहा मैंने वही किया जो मेरी मुझे करना चाहिए था, आप बताइए कुछ और करना चाहिए। नहीं नहीं, थोड़ा ध्यान रखा करो, थोड़ा ध्यान रखा करो। यानी वो तमाम चीज़ें थी जिससे मैं उचाट होता गया। और इतना ही नहीं, घर परिवार के अंदर भी, परिवार में ऐसी स्थितियां भी मैंने देखी जो यानी बड़े भाई का जो वैवाहिक जीवन था, उसमें भी बहुत सारे तनाव थे। और वो तनाव उनके अपने रहे होंगे, हमारे साथ तो क्या तनाव की स्थितियाँ होंगी। लेकिन तनाव की स्थिति ये होती थी कि हर दूसरे तीसरे दिन हमारी भाभी सिर के ऊपर पट्टी बाँध करके एक तरफ़ बैठ जाती थी और घर के अंदर सब एक कर्फ्यू लग जाता था और सब देखते थे एक दूसरे का चेहरा। तो कई कई दिन तक ये स्थितियाँ चलती थी और सब तनाव, सब तनावग्रस्त, सब मालूम नहीं क्या होता था उनके बीच और क्या नहीं होता था, वो वो सब चीज़ें। तो उस, उन तमाम चीज़ों को देखते मुझे लगता था और ख़ास तौर पे ये भी लगा महिलाओं को लेकर के मेरे मन में संशय के भाव वो तभी से पैदा हो गए थे। और मुझे लगता था कि विवाह करना तो अपने आप को फंसा लेना होता है, विवाह करने का मतलब जीवन बर्बाद कर देना। और मैं ये तय करके बैठ गया था कि शायद मैं जीवन भर शादी नहीं करूँगा, अगर महिलाएँ इस तरह की होती हैं तो फिर मुझे शादी नहीं करनी। तो इस तरह की बातें, और समझ उतनी ज़्यादा थी भी नहीं, लेकिन जितनी थी उतनी तो थी ही, मतलब उसके हिसाब से सब चीज़ों को तौलना करना। लेकिन हुआ क्या कि मन के अंदर इन तमाम स्थितियों में जब मैं घिर गया और चारों तरफ से तनाव आ गए तो मन में वैराग्य आ गया। और वैराग्य आया तो एक दफ़ा ये भी ख्याल आया कि मुझे जी करके क्या लाभ है, ऐसा जीवन, ऐसा संसार, ऐसा समाज जिसके अंदर आप कर कुछ नहीं सकते हैं, आपका लेखन आपको कहीं नहीं ले जा रहा है, आपके लिखने से एक आदमी के अंदर एक आदमी की ज़िंदगी में फ़र्क नहीं पड़ रहा है, आपके खुद की ज़िंदगी में फ़र्क नहीं पड़ रहा है, आप परिवार के अंदर अपने रिश्तों को नहीं सुधार पा रहे हैं, तो जी करके क्या लाभ है। तो एक दफ़ा मैंने कोशिश भी की कि इससे बेहतर तो आत्महत्या कर ले, लेकिन आत्महत्या का अजीब सा तरीका, मैं बैठा, मैंने सोचा कि आज नहीं रहूँगा, तो बैठ गया। लेकिन किताबें दूसरी पढ़ी हुई थी, अध्यात्म की पढ़ी हुई थी और चीज़ें, तो मैंने एक स्वामी आनंद भिक्षु की किताब मुझे बैठे हुए अचानक याद आई। स्वामी आनंद भिक्षु कहते हैं कि मैं एक दिन ये तय करके बैठ गया कि जीवन व्यर्थ है, और जब मैं बैठा तो अपने भीतर चला गया और भीतर जाकर के मुझे अचानक कुछ दिखाई दिया, कुछ गहरा दिखाई दिया, और ऐसा दिखाई दिया कि जब मेरी आंखें खुली तब तक मेरी टांगें पूरी सो चुकी थी और मेरे गुरु मेरे पास बैठ करके मेरी टांग के अंदर उन्होंने किसी कील से थोड़ा छेद भी कर दिया था और मुझे पता तक नहीं चला था, यानी टांगें बिल्कुल आ, मैं समाधि की स्थिति में चला गया। तो मैंने कहा चलिए आज कोशिश करके देखते हैं, या तो समाधि होगी या फिर जीवन जाएगा, और मैं अपनी सांस रोक करके बैठ गया। <laughs> तो छत के ऊपर चला गया और अब पढ़ी पढ़ाई बातें, अब बचपना भी था उसको, अब बचपना भी कहें, प्रयोगशीलता भी कहें, वैराग्य भी कहें, जो भी कहें, लेकिन ये ये ज़रूर हुआ कि उस दिन पहली दफ़ा मुझे वो वो रास्ता खुला मेरे अपने भीतर से। मेरे बैठे बैठे जब मैं सांस बहुत देर तक रोक करके बैठा रहा और लगा कि अब अब मरा क्या, अब मरा, और खुद ही बिना कुछ किए अपने संकल्प से ही सांसें रोक करके बैठा था, तो अचानक मुझे लगा कि भीतर से कुछ विस्फोट सा हुआ है और उस विस्फोट ने मुझे अपने भीतर से ही उठा करके कहीं ऊपर कहीं फेंक दिया है, मेरे अपने भीतर, और मैं अपने भीतर ही कहीं तैरने सा लगा हूँ। तो मुझे लगा कि कोई और रास्ता खुल गया, इसका मतलब भीतर कुछ ऐसा पड़ा हुआ है जिसको खोजा जा सकता है। उसके बाद जब मैं आंखें खोल करके बाहर जब दोबारा से अपनी देह के अंदर वापसी करते हुए सामान्य स्थिति में लौटता हूँ तो मैंने पाया कि मैं पहले से कहीं ज़्यादा शांत हूँ, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो मुझे लगा कि अगर मैं खुद ही अपने तौर पर शांत हो सकता हूँ तो मुझे ये तमाम चीज़ों के साथ अपनी शक्ति ज़ाया करने का आ, क्या प्रयोजन है? तब चीज़ों को चलने देते हैं, चीज़ों को सुधरना होगा सुधर जाएँगे, लेकिन मैं अपनी लय के अंदर अपना जीवन जीऊँगा। आज से अपनी लय नहीं बिगड़ने दूँगा, किसी चीज़ का असर इस हद तक नहीं होने दूँगा कि को, कोई व्यक्ति, कोई कोई दूसरे, यानी मेरे जीवन का स्विच किसी दूसरे आदमी के हाथ में हो, ये नहीं होगा। ये तय किया उस दिन मैंने कि कोई दूसरा आदमी मेरे जीवन का मालिक नहीं, अब मैं खुद मालिक हूँ। मैं खुश होना चाहूँगा तो खुश होऊँगा, नहीं खुश होना चाहूँगा तो नहीं होऊँगा, लेकिन किसी दूसरे आदमी की वजह से न परेशान होऊँगा और न अपने जीवन को यानी उस दूसरे की वजह से खुश होने के लिए किस स्थिति में डालूँगा और कहूँगा कि तुम मेरी खुशी का कारण हो, वैसा कुछ नहीं। और ये एक अंतर यात्रा जिसे आप कहें वो शुरू हो गई और उस अंतर यात्रा ने मुझे रजनीश आश्रम तक पहुंचा दिया। मुझे लगा कि शायद मुझे खोज करनी होगी। मैं नौकरी तो जैसी थी, मैंने बोला अपने साथियों को कहा मुल्लापुर बैरियर, वो साथी बहुत अच्छे थे मेरे, वो कहते कोई नहीं। मैंने कहा मैं, मेरा मन नहीं लगता है, मैं कुछ देर जाना चाहता हूँ, थोड़ा घूमना चाहता हूँ। वो कहते चलो तुम घूमाओ, छुट्टी देने की भी ज़रूरत नहीं, तुम लिख जाओ एक चिट्ठी, छुट्टी लिख के अर्जी लिख जाओ, ज़रूरत पड़ेगी तो हम कर लेंगे, लेकिन लौट आना पंद्रह बीस दिन में, हम इतना संभाल लेंगे। लेकिन मैं गया तो दो महीने लौटा नहीं। ये ये भी हुआ। पहले मैं ऋषिकेश चला गया और ऋषिकेश में अपने महेश योगी के आश्रम टिका कुछ देर के लिए, और, और वहाँ भी स्थिति ये हुई कि क्योंकि मैं अब ध्यान करने लगा था और ध्यान की स्थितियाँ थी और वहाँ तो थोड़ा ट्रांसेंडेंटल मेडिटेशन की वैज्ञानिक विधियाँ सिखाते थे, तो मेरी उस स्थिति जो भी उन्होंने जांची होगी या किया होगा, कुछ लोग वहाँ मॉनिटर करते थे, तो एक व्यक्ति एक दिन मेरे पास आया, कहता हमें लगता है कि आपकी स्थिति इस तरह की है कि आप पूरे पंजाब में हमारा टीएम सेंटर जो है उसको संभाल सकते हो, एक सेंटर खोल देते हैं, पंजाब में हमारा कोई सेंटर नहीं है, तुम उसके इंचार्ज बन जाओ, तो हम तुम्हें इतने रुपए भी दे देंगे। और जो रुपए वो दे रहे थे वो मेरी एक्साइज की नौकरी से ज़्यादा रुपए थे। मैं बड़ा हैरान हुआ कि ये इतने अमीर लोग होते हैं कि यानी मैं एक्साइज ऑफिसर के तौर के ऊपर जितने रुपए उन दिनों में मुझे मिलते थे नौकरी से, उससे लगभग डेढ़ गुना वो दे रहे थे उस दौर के अंदर। <clears throat> मन में एक दफ़ा लालच भी जागा, फिर लगा कि ये मैं अगर करूँगा तो दूसरी तरह का पागलपन करूँगा, मुझे तो कुछ मिला नहीं, मुझे कुछ समझ भी नहीं आ रहा, मैं तो एक खोज कर रहा हूँ और मैं इन लोगों के ट्रैप में चला जाऊँ। तो मैंने कहा कि अच्छा मैं सोच करके बताऊँगा। मैं वहाँ से उठा और रजनीश आश्रम पहुँच गया। जितने लोगों का मुझे मालूम था कि ये लोग सिद्ध हो सकते हैं या और हो सकता है, तो मैं वहाँ गया। और रजनीश आश्रम जाकर के मैं वहाँ पे एक सिस्टम होता था कि आप अपने प्रश्न एक बॉक्स के अंदर डाल दीजिए, अगले दिन वो प्रश्न उठाए जाते थे, उनके जवाब दिए जाते थे। मैंने वहाँ दो तीन प्रश्न दिए और ये मेरी खुशकिस्मती थी कि मेरे लगभग हर प्रश्न का उत्तर मुझे <clears throat> रजनीश जी आचार्य रजनीश के मार्फत मिला। और लोग कहते थे कि तुम्हारे प्रश्न वो फटाफट लेते हैं, ऐसा ऐसा क्या कारण है? पूछते भी थे जो आसपास के साधु संन्यासी थे कि हमें तो महीना भर हो गए प्रश्न डालते हुए, आज तक एक भी नहीं उठाया, लेकिन वो दो तीन प्रश्न जितने मैंने डाले वो डाले। और फिर मैंने तय किया कि मैं आचार्य रजनीश से मिलूँगा और आमने सामने बैठ करके जो मेरे भीतर चलता है और जो उथल पुथल मची हुई है, मैं उस संबंध में बात करूँगा उनसे। उथल पुथल भी थी और शांति का रास्ता भी और ध्यान का रास्ता भी खुला हुआ था, दोनों चीज़ें साथ साथ चल रही थी। तो मैं वहाँ पर एक माँ योग लक्ष्मी थी, उनके पास गया, क्योंकि उनके ज़रिए ही हम जा सकते थे, सीधा कोई मिल नहीं सकता था उनको। तो मैंने उनसे कहा कि मैं मिलना चाहता हूँ। तो माँ योग लक्ष्मी कहती हैं कि तुम्हारे क्या प्रश्न है, क्यों मिलना चाहते हो? तो मैंने कहा भाई प्रश्न तो सीधा साफ है कि मुझे अपने, अपना देह, अपनी देह में रहना व्यर्थ लगने लगा है और मैं जी करके क्या करूं, मुझे तो अर्थ जानना है, सत्य जानना है और अभी तक मैं जान नहीं पाया हूं, तो अगर वो मेरी मदद कर देंगे तो बहुत अच्छा है। तो कहते हैं अच्छा तुम ऐसा करो कि भगवान वस्त्र धारण कर लो, हाँ वो तब वस्त्र धारण कराते हैं, हमारे संन्यासी हो जाओ फिर हम तुम्हें मिला देंगे। मैंने कहा नहीं, ये इस शर्त पे नहीं मैं मिलूंगा, अगर आप मिलाना चाहें तो मिला दें, न मिलाना चाहें तो भी चलेगा। तो कहती है अच्छा तुम्हारे प्रश्न का जो वो उत्तर देंगे मैं ही दे देती हूँ। मैंने कहा बताइए, आप दे दीजिए। कहते वो कहेंगे कि ये तो देह जो है ईश्वर का मंदिर होता है, तो इसके अंदर ईश्वर की खोज करो। मैंने कहा ठीक है, ये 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 उत्तर तो मुझे भी मालूम था, अगर ईश्वर न मिलता हो तो क्या करें, ये मंदिर है ठीक है, लेकिन ईश्वर कहाँ बैठा हुआ है हम नहीं जानते हैं, तो यही तो खोज करनी है। बाकी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, अब मुझे नहीं मिलना है उनसे। अगले दिन मैंने यही प्रश्न उस पेटिका के अंदर भी डाला और नीचे लिख भी दिया कि इस प्रश्न की वजह से मुझे आपसे मिलने नहीं दिया गया। तो उस दिन अगले दिन अनाउंसमेंट होती है कि साथी मित्र अपने केवल प्रश्न डालें, टिप्पणी ना डाला करें। <laughs> तो मैं समझ गया कि मेरी बात पहुंच गई है वहां तक। और उस दिन आचार्य रजनीश ने जो उत्तर दिया उस प्रश्न का, वो यही था कि तुम जो भी हो, मेरा नाम था लेकिन वो नाम नहीं लेते थे, कि मैं तुम्हें एक सलाह देना चाहूँगा कि सत्य आश्रमों में नहीं होता। ये पंक्ति मुझे भूलती नहीं जो उस दिन उन्होंने कही। तुम कहाँ, किस खोज के अंदर यहाँ पर आए हो? क्या तुम्हें लगता है सत्य किसी आश्रम में होता है? सत्य किसी गुरु के पास होता है? अगर सत्य को पाना हो तो खुद ही खोजना पड़ेगा। अपना रास्ता देखो, तुम्हें जो रास्ता पसंद हो, जो रास्ता तुम्हें ठीक लगता हो, उसी रास्ते पर जाओ, उसी रास्ते के भीतर तुम्हें अपना रास्ता मिल जाएगा। मैंने ये सुना और उस दिन से नमस्कार किया और लौट आया। और मुझे समझ में आ गया कि ये सब जो खोज है, मुक्ति की बातें हैं, गुरु होना है, दूसरों को रास्ता दिखाना है, ये सब चीज़ें बेकार हैं। दरअसल तो बात जीवन जीने की युक्ति खोजने की है, तरीका खोजना। तो ये भी मेरी जो छवि थी वो उस दिन ध्वस्त हुई, जिसको स्वयं आचार्य रजनीश ने ध्वस्त कर दिया कि तुम्हें अगर भटकना, भटकने का शौक हो तो ज़रूर भटको, लेकिन कोई अर्थ नहीं है इसका। पहुंचोगे कहीं नहीं। मुझे समझ में आ गया। और अंततः इस पूरे पटियाला प्रवास के दौरान आप देख सकते हैं कि मैं एक कहानीकार बनना चाहता था, कमलेश्वर ने वो छवि ध्वस्त कर दी। आ, मैं एक चिंतक बनना चाहता था तो मार्क्सवादी मित्रों ने वो छवि ध्वस्त कर दी। उनको लगा कि ये आदमी काम का नहीं है, कम से कम प्रतिबद्ध चिंतन का तो ये आदमी नहीं हो सकता, हाँ खुला चिंतन का आदमी होगा तो होगा। और मैं आध्यात्मिक यात्रा के ऊपर निकल सकता हूँ, ये छवि आचार्य रजनीश ने ध्वस्त कर दी तो सब तरफ़ से खाली होकर के लौट आया। और पटियाला, जिसे मैं आज अपने जीवन का एक हिस्सा मानता हूँ, हिस्सा इसलिए मानता हूँ कि उसने मुझे हर शहर की अपनी एक उपयोगिता होती है, वो आपके जीवन का किन्हीं अर्थों में हिस्सा होता है, वो आपका अपना शहर होता है। पटियाला जिस अर्थ में मेरे भीतर है, जो बातें मैंने आपसे कही, उस तरह का पटियाला शायद दूसरों के लिए उस अर्थ में नहीं होगा और किसी के लिए नहीं होता। हर आदमी का शहर हर आदमी का अपना शहर होता है। और और जो दूसरे आदमी जिन बातें जिन जिस तरह की बातें आपसे करेंगे वो और हो सकती हैं कि भाई आ, मेरे सहपाठी जो महिंद्रा कॉलेज के हैं वो महिंद्रा कॉलेज की बातें कर सकते हैं, पंजाबी यूनिवर्सिटी के जो अंग्रेजी एमए के छात्र हैं अगर वो मुझे सुन रहे होंगे वो अपनी तरीके की बातें कर सकते हैं, लेकिन वो जो मेरे भीतर का पटियाला है वो तो मेरा ही है और उनके भीतर का जो पटियाला है वो उनके भीतर का है। तो दोनों के बीच में एक संबंध होते हुए भी हम अपनी, हर आदमी अपने शहर की यात्रा अपने अपने तरीके से करता है। मैंने अपने शहर को अपने तरीके से खोजा, प्रयोगशील होकर के खोजा, अपनी स्वतंत्रता को पाने के हिसाब से खोजा, विद्रोही होकर के खोजा, क्योंकि उसके पश्चात तो फिर मैंने किसी की मानी नहीं। मानी इस लिहाज से नहीं कि मैं कब घर में आऊँगा या कब नहीं आऊँगा, ये तय नहीं था। उसके बाद फिर मुझे कोई पूछता भी नहीं था, सबने मुझे अपने सहारे छोड़ दिया था कि ये जब जाना चाहेगा जब, और कई कई रातें मैं लौटता नहीं था और कहाँ जाता था उसकी भी कथा आपको बता देता हूँ। उन दिनों कहानीकार परेश, जो उन दिनों में महत्वपूर्ण नाम ही था, अब तो अब इस दुनिया में नहीं है, उनके घर मेरा बहुत आना जाना होता था और वो गृहस्थी होते हुए भी वो भी इसी ढंग के घुमक्कड़ से या विद्रोही कहें या कहें बोहेमियन कहें, अब आज क्या कोई भी शब्द आप उनको दें, इसी तरह के आदमी थे। मेरी पटती उनसे बहुत थी। तो एक दफ़ा हमने तय किया, तो केवल एक यात्रा का विवरण आपको बता देता हूँ। मैं उनके पास शाम को पहुँचा, हम लोग थोड़ा कहते चलो बाहर घूमते हैं, हम बाहर निकल आए। बाहर निकल के आए तो थोड़ी बारिश सी होने लगी, तो कहते हैं कि ऐसा करते हैं कहीं घूमने चलते हैं। मैंने कहा ठीक है घूमने चले। हम लोग थोड़ा घूमने के लिए इधर उधर गए और घूमते घूमते आखिर में बस स्टैंड की तरफ निकल आए। आखिर एक बस खड़ी हुई थी जो सरहिंद की तरफ जा रही थी। तो हमने देखा एक दूसरे की आँखों में, वो कहते हैं क्या इरादा है, रात बाहर बिताएँ? मैंने कहा बिताएँ। हम बस में बैठ गए, कोई कोई उद्देश्य नहीं, कोई कारण नहीं, बस में बैठे हैं तो बैठे हैं। अब डिनर भी नहीं किया है, भूख भी लग रही है, और, और हम चले गए, हम जाकर के सरहिंद उतर गए। अब सरहंद उतर गए, अब हम जानते नहीं, ना रास्ता जानते ना कुछ है, रात के अंधेरे में इधर भटक रहे हैं उधर भटक रहे हैं। हमने रास्ते में देखा कुछ खाने पीने की दुकानें भी तब तक बंद हो चुकी थी, दस साढ़े दस का समय था, जल्दी बंद कर देते थे उस दौर में तो दुकानें इतनी लेट तो कभी, और इतनी कस्बों के अंदर तो कोई खोलता भी नहीं है, छोटा छोटी सी वो, तो एक कोई मूंगफली वाला आदमी मिल गया या एक मिठाई की दुकान छोटी सी मिल गई तो एक थोड़ी सी मिठाई हमने ले ली, मूंगफली, वो खाते हुए घूमते रहे। कभी हम शमशान घाट जा रहे हैं, कभी हम पीर की दरगाह देख रहे हैं, कभी हम गुरुद्वारे के पास से होकर के गुजर रहे हैं, और सुबह के तीन बज गए, चार बज गए, इसी तरह से। और तीन बजे रात के हुआ क्या कि उस सन्नाटे के अंदर हम जा रहे हैं, थोड़ी सी मिठाई बच गई लिफाफे में, पता नहीं क्या सूझा, मिठाई उठा करके सब लोगों की बालकनियों में उछाल उछाल के फेंक रहे हैं। वो कहते हैं, परेश जी भी हंसने लगे, ये क्या हुआ? मैंने कहा सुबह उठेंगे लोगों को लगेगा कोई जादू टूना कर गया। तो मैंने कहा इसका भी मजा लीजिए कि लोग जिन अंधविश्वासों के अंदर घिरे हुए अपना पूरा जीवन बिताते हैं, जो घरों में डर करके दुब के बैठे हैं, वो डरते रहे, फिर उनको वो डरते हैं या नहीं डरते हैं उसका क्या लाभ है, लेकिन हम तो मजा ले सकते हैं जीवन का। तो हम इस तरह से जीवन का एक मजा लूटने के लिए कहीं भी कुछ भी करते थे और कुछ भी आ, किसी भी तरह के प्रयोग करते हुए इस जीवन के अनुभवों को पाने की कोशिश करते थे। तो वो एक तरह का आप कह सकते हैं कि भटकाव भी था, वो जीवन के अर्थ को खोजने जैसी बात भी थी, वो लेखक होने के प्रयास से भी जुड़ी हुई बात थी, वो आध्यात्मिक होने की कोशिश से भी जुड़ी बात थी, लेकिन और, और वो एक सफल अकादमिक क्षेत्र का आदमी होने का, और जो मैंने पाया भी, यानी यूनिवर्सिटीज टॉप करते हुए और सिविल सर्विस में जाते हुए, वो तमाम चीज़ें भी मैंने करके देख ली। तो वो तमाम चीज़ें करके देखने के बाद मैं अंततः इस नतीजे पर पहुँचा कि सत्य जो है वो, वो किसी खास न छवि के अंदर है, न किसी खास तरह के संघर्ष में है, सत्य समग्रता के अंदर जीने में है, इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं है। और वो जो समग्रता है, यानी जिन लोगों के बीच आप जीते हैं उन लोगों के दुख दर्द में शामिल होकर के अगर हम जी सकें और अपना कोई रास्ता निकाल सकें और कोशिश कर सकें कि ये दुनिया बेहतर हो और अपना जीवन बेहतर हो, कोई कोई जोड़ नहीं है इसके अंदर। तो लेकिन इस तरह के समग्रता से जीने की कोशिश का जो ये जो रास्ता था जिसमें मैं बाद में ठहराव महसूस करता हूँ, उसकी कोई आसपास झलक भी नहीं थी मेरे पटियाला प्रवास के दिनों के अंदर। पटियाला प्रवास तो मेरा एक तरह से कह लें कि बहुत तेज गति से एक लेखक होने का प्रयास करते हुए एक बच्चे की कथा थी जो लगभग आठ दस बरस चली और खूब छपा मैं, खूब छपा इस लिहाज से भी कि धर्मयुग में उस दौर में दस बारह कहानियाँ छप गई होंगी। और आखिरी धर्मयुग भी मैं याद करता हूँ कि जब धर्मयुग बंद हुआ तो जो आखिरी अंक था जिसको ऐतिहासिक अंक कहा जाता है, उसमें भी मेरी कहानी छपी थी। तो ये ये तमाम कहानियाँ, और ये भी अब चलते चलते आपसे बात कर लेता हूँ कि जब मैं रजनीश आश्रम से लौट करके आया, उसके तुरंत बाद मैंने दो कविताएँ लिखी और एक कहानी लिखी थी। उस कहानी का नाम भी आपसे अब साझा कर लेता हूँ, पशु देवता नाम से लिखी थी कि हर पशु के भीतर एक देवता मौजूद होता है और मनुष्य पशु और देवता में विभाजित है और किस तरह से वो पात्र जो है दो हिस्सों में विभाजित होकर के एक आत्मसंलाप के जरिए अपने आप को खोज रहा है, वो उस तरह की कुछ कहानी थी। उस दौर में इस तरह की दार्शनिक कहानियाँ लिखने का रिवाज नहीं था, लेकिन ये मुझे खुशी है कि उस कहानी को धर्मवीर भारती जी ने न सिर्फ पसंद किया बल्कि लौटते ही एक पत्र आया कि कहानी मुझे तुम्हारी बहुत पसंद है, लेकिन तब उसका शीर्षक कुछ और था, पता नहीं क्या था, मैं भूल गया हूँ कि वो मूल शीर्षक क्या था। तब उन्होंने कहा कि अगर तुम्हें पसंद हो तो इस कहानी का शीर्षक मैं देना चाहूँगा। उन्होंने पशु देवता नाम लिख करके भेजा और मुझे लगा कि इससे बेहतर शीर्षक कोई हो नहीं सकता था। संभवतः वो देवता शब्द उनके गुनाहों के देवता से मेल खाता हुआ शब्द आया हो, लेकिन ये कहानी का नाम उनका था। तो ये कहानी मैं आज भी समझता हूँ कि कहानी मैं उन्हीं को समर्पित किए हुए हूँ। और दो कविताएँ उस दौर में लिखी थी, उन दो कविताओं का जिक्र करके आज की बातचीत को मैं यहाँ विश्राम दूंगा। दो कविताएं मुझे याद हैं जो धर्मयुग में बहुत अच्छे ढंग से छापी गई थी, चित्र साथ में डाल करके और खूब अच्छे से। उसमें एक कविता एक कविता थी एरोडा नदी के अनुभव करके। तो क्योंकि पूना के अंदर मैं जब रजनीश आश्रम में था तो शाम को एरोडा नदी के किनारे जाकर के बैठ जाता था। तो एरोडा नदी के तेज प्रवाह में बहने वाली नदी थी, तो वो जो तीव्र प्रवाह में जो चेतना का बहना था वो उस कविता के अंदर दर्ज था। और दूसरी कविता देखने भर का फर्क था, उसकी दो पंक्तियां मुझे आज भी याद है। वो पंक्तियां कह करके मैं आज की बातचीत को बंद करूंगा। सिर्फ देखने भर का फर्क था, सिर्फ देखने भर का फर्क था और तुम्हारी बिंदिया राग से आज्ञा चक्र में बदल गई। धन्यवाद।